Hello everyone, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach. कैसे आप लोग? तो yes, lecture number two of semiconductors में हम स्टार्ट करने वाले हैं P type semiconductors, N type semiconductors कैसे बनते हैं, क्या होते हैं और जब उनको मिला देते हैं तो कैसा एक पी एन जंक्शन मिलको बन के मिलता है हमें। तो p n junction diode की चर्चा करेंगे आज के सेशन में। पी और एन टाइप सेमीकंडक्टर्स उससे पहले पढ़ेंगे। और yes, you are watching the one and only Unacademy JEE YouTube channel. इस चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब्ड हैं, मेक श्योर आपने वो बेल आइकन दबा रखा है और अपने इन सेशंस को देखकर आप अपने किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की या बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। मेक श्योर इन सेशंस को अपना प्यार देते रहें, लाइक करते रहें एंड जब भी शेयर करें बच्चों हैशटैग jee live daily ज़रूर यूज़ करें। ये अपनी रेवोल्यूशन का हैशटैग है, मतलब जो भी बच्चा इन लेक्चर्स को फॉलो कर रहा है एक highest quality free of cost education पाएगा एंड डेफिनेटली उससे सभी का संपूर्ण विकास होना चाहिए, राइट। ये एक एम है हमारे इस चैनल पे लेक्चर्स लेने का। तो सारे लेक्चर्स आपको एक जगह पे मिल जाते हैं, that is live daily dot M E slash JEE, live daily dot M E slash JEE. इस लिंक को without spaces U R L box में लिखने से सारे लेक्चर्स नोट्स आपको एक ही जगह पे मिल जाते हैं। कोई लॉगिन की ज़रूरत नहीं है, कोई यूट्यूब एड्स नहीं है। तो सारे के सारे lectures physics, chemistry, maths eleven twelfth का कंटेंट आपको मिल जाएगा। मेक श्योर आप लोग इनको लाइक करते रहें, शेयर भी करें। जब भी शेयर करें बच्चों hashtag jee live daily use करें। इसी से हमें पता चलता है कि ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे कि आप शेयर कर रहे हैं और अपनी रिवोल्यूशन का पार्ट हैं, ठीक है। इसके अलावा अपने बहुत सारे स्पेशल क्लासेस चल रहे हैं, in case you are missing out on them description में लिंक है अनअकैडमी की प्रोफाइल की, ऐसे दिखती है, उसको अगर आपने फॉलो अप कर लिया तो आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलेंगे। हमने कल ही मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर का रिवीजन सेशन किया है। उसके अलावा बहुत सारे रिवीजन सेशंस करते रहते हैं, तो आप लोग उन्हें मिस आउट ना करें। Go to the link in the description right now, check out कि क्या हमने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर का कल डिस्कशन किया है। ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स इलेवेंथ के, क्योंकि ट्वेल्थ के हम कर चुके थे बोर्ड एग्जाम के टर्म वन से पहले हमने ट्वेल्थ के बहुत सारे टॉपिक्स रिवाइज किए, अब इलेवेंथ के टॉपिक्स का रिवीजन का टाइम है। तो वो सारी चीज़ों के नोटिफिकेशंस भी आपको इस यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी पोस्ट में और टेलीग्राम पे Unacademy JEE चैनल पे मिलते रहते हैं। तो मेक श्योर टेलीग्राम पे आप लोग इस चैनल पे फॉलोड अप हैं और आपको पता चल जाएगा कि वो स्पेशल क्लासेस कब, कैसे, कहाँ हो रही है। तो इन स्पेशल क्लासेस का फ़ायदा क्या है, एक तो आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं एजुकेटर्स से। उसके बाद पोल बाउंड प्रैक्टिस, जिस तरह की प्रैक्टिस आपको एग्जाम में करके नंबर हासिल करने हैं, लिमिटेड टाइम का खेल है, बहुत सारे बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, एक प्रेशर होगा। उससे पहले अगर उस प्रेशर की तैयारी हम इनफ टाइम्स कर लें तो यस, यही एक स्ट्रैटेजी होती है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्रैक करने की। यही एक एनवायरनमेंट होता है बच्चों जिसमें बहुत सारे बच्चे जब रेगुलरली पार्टिसिपेट करते हैं, अपने मार्क्स, अपने रैंक्स को बढ़ते हुए धीरे धीरे देखते हैं। Don't expect magic to happen.
कि हम तो जाते से मचा देंगे जेई और नीट एग्जाम ऐसे नहीं होते हैं। स्टेप बाय स्टेप ग्रोथ होती है, धीरे धीरे लेकिन डेफिनेट ग्रोथ होती है और उसी ग्रोथ के कारण अपने अनअकैडमी के स्टूडेंट्स मचा भी पाए हैं। जेई में 21 में ऑल इंडिया रैंक 1 JEE Main में अकेडमी के स्टूडेंट्स हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स की बहुत अमेजिंग परसेंटाइल्स हैं, बहुत अच्छे कॉलेजेस उनको ऑलरेडी मिल चुके हैं। तो आपका टारगेट अगर जेई और नीट है, ये एक चैनल है, अपनी स्पेशल क्लासेस हैं, अपनी फ्री टेस्ट सीरीज़ है बच्चों, डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी फ्री टेस्ट सीरीज़ के लिंक है, उनको देखते रहें। और अपने कोर्सेज हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज हैं, जो भी बच्चे अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आते हैं अल्टीमेटली उन्हें मिलता है सारे के सारे कोर्सेज, सारे doubt clearing sessions, unlimited material to solve and practice, and उसमें आपको ऑल इंडिया लेवल की टेस्ट सीरीज मिलती है। तो ये अनअकैडमी का प्लेटफॉर्म है जहाँ पे इंडिया के best of the best educators आपको ऑलरेडी टीच कर रहे हैं। ऑलरेडी वो ऑथर्स जिनकी बुक्स आप पढ़ते हैं बच्चों, वो अनअकैडमी पे पढ़ाते हैं, तो गारंटीड आप लोगों को रिजल्ट्स आएंगे, आप बेटर बनेंगे। बट नियमित रहे, रेगुलर रहें, जो एक प्रोसेस फॉलो किया है उसको कंटिन्यू रखें। ऐसा ना हो कि कभी कुछ देख रहे हैं कभी कुछ देख रहे हैं, कभी कभी स्पेशल क्लासेस में मिलो, एज I said आपको गाइडेंस भी मिलती रहेगी। और यस, इनमें से कोई भी स्पेशल क्लास, कोई भी टेस्ट सीरीज जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको अनलॉक करके मिल जाएगा जयंत कोड से। इसी कोड से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा अपने किसी भी अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन पे। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन में आपको पूरा खेलने को मिलता है, एक चीज़ आपके लिए अनलॉक हो जाती है। रुपीज़ सिक्सटी सिक्स पर डे से स्टार्ट होने वाले प्लान्स हैं। More detail about the upcoming lectures, upcoming जो भी हमारे कोर्सेज हैं, but let's get this session started. शायद सभी लोग आ चुके हैं यहाँ पे ऑलरेडी। तो बच्चों दो टाइप के सेमीकंडक्टर्स डिस्कस करने हैं हमें, इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक। सेमीकंडक्टर्स का एक बेसिक आइडिया हमने लास्ट लेक्चर में लिया। सिलिकॉन, जर्मेनियम, इस तरह के सेमीकंडक्टर्स को हमने डिस्कस भी किया। तो आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं बच्चों कि किस तरह से सिलिकॉन अपने आसपास में चार सिलिकॉन से जुड़ा हुआ होता है, क्योंकि ये कार्बन फैमिली है, यानी कि कोवेलेंट बॉन्ड्स बनाता है, और वैलेंसी फोर है, मतलब कि चार कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। तो कोई भी एक सिलिकॉन एटम अपने आसपास के चार सिमिलर सिलिकॉन एटम्स के साथ कोवेलेंट बॉन्ड्स बनाता है। इस तरह का ये एक स्ट्रक्चर होता है, राइट। लेकिन <clears throat> जब ये सिलिकॉन प्योरेस्ट फॉर्म में होता है कि सारे के सारे एटम्स सिलिकॉन के ही है, तब इसे हम कहते हैं इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। यानी मतलब क्या हुआ, आप लोग भी यहाँ पे लिखेंगे बच्चों, टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर्स आज हम पढ़ेंगे। पहली टाइप है इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक एक वर्ड है जिसका बेसिकली मतलब यह है कि प्योर सेमीकंडक्टर है। यानी जो प्योर फॉर्म में कोई सेमीकंडक्टर होगा उसे हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहेंगे, है ना। और डेफिनेटली इसमें थर्मल जनरेशन से इलेक्ट्रिकल करंट बनता है, चार्ज कैरियर्स बनते हैं। ये एक डिस्कशन मैं ऑलरेडी पिछले लेक्चर में लिया था कि जब कोई बॉन्ड ब्रेक होता है तो एक इलेक्ट्रॉन और एक होल दोनों चीज़ें बनते हैं, दोनों ही चार्ज कैरियर से, दोनों ही करंट कैरियर्स है। करंट को कैरी करने वाली चीज़ यहाँ पे सेमीकंडक्टर्स में क्या होती है बच्चों? दोनों इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स, है ना। इलेक्ट्रॉन्स एंड होल्स दोनों कब बनते हैं? जब इनमें से कोई भी एक बॉन्ड देखना ब्रेक होता है। इमेजिन करो एक लाइट का फोटॉन या इवन टेम्परेचर बढ़ाने पे एक, एक जो आपका कोवेलेंट बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाता है, है ना। तो यहाँ पे एक कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होने के बहुत तरीके हैं। इमेजिन करना एक फोटॉन जिसकी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी है, पर्टिकुलर वेवलेंथ है, आगे वो डायरेक्टली इस इलेक्ट्रॉन पे अटैक करता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन उसको एब्जॉर्ब करके एक्साइट हो जाता है और एक्साइट होते से वो यहाँ से निकल जाता है और उसके बाद वो घूमने लगता है। याद है वो डायग्राम? तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन हो गया, है ना, वो इलेक्ट्रॉन निकल गया इस कोवेलेंट बॉन्ड से, बॉन्ड ब्रेक हो गया और वो इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया। और जहाँ से वो इलेक्ट्रॉन निकला है वहाँ पे आपको एक गड्ढा मिल गया है, एक होल मिल गया है, और वही होल क्या है? एक चार्ज कैरियर है। वही होल एक करंट को कैरी करने में हेल्प करता है। ये हमने एक अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी ली, इसको इनफैक्ट हमने थोड़ा डीप में डिस्कशन किया था कल लेक्चर नंबर वन में कि जब आपके पास फोटॉन आके एक वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन पे अटैक करता है, ये वैलेंस बैंड का इलेक्ट्रॉन एक्साइट होके ये एनर्जी बैंड गैप को कवर करके कहाँ मिलता है हमें? Conduction band. Conduction band कौन सा बैंड है? जहाँ पे इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेट करते हैं इलेक्ट्रिकल करंट में। कंडक्शन बैंड मतलब कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स का बैंड, जहाँ के इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिकल करंट में पार्टिसिपेट करते हैं। वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन्स करंट में पार्टिसिपेट नहीं करते क्योंकि उनकी एनर्जी भी कम है, उनकी मोबिलिटी भी कम है, वो न्यूक्लियस से ज़्यादा बाउंड है, तो वो उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते। बट जब ये इलेक्ट्रॉन यहाँ चला जाता है तो वो करता है, एंड यहाँ पे एक जो होल बन जाता है बच्चों, यहाँ पे जो गड्ढा बन जाता है, the empty seat of electron जो बन जाता है, वो होल वैलेंस बैंड में रहता है और वो वैलेंस बैंड से भी कंडक्शन में हेल्प करता है, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन में। ये होल्स भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाते हैं, हमने ये भी डिस्कस किया था। सारी चीज़ें हैं लेक्चर वन में हमने डिस्कस करी ऑब्वियसली। और कैसे ये होल की मोबिलिटी कम होती है, देख रहे हैं, holes are present in the valence band, तो होल्स की मोबिलिटी कम रहेगी क्योंकि इनकी एनर्जी भी कम है। ये इस डायरेक्शन में एनर्जी बढ़ती है तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी ज़्यादा है, होल्स की एनर्जी कम है। तो मोबिलिटी का भी डिस्कशन, ड्रिफ्ट स्पीड का भी एक डिस्कशन हमने किया था, उसको रिवाइज भी करेंगे ऑब्वियसली बीच बीच में। तो अभी के लिए यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि यस, एक प्योर फॉर्म में सेमीकंडक्टर होता है, उसे इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहते हैं। उसमें इलेक्ट्रॉन और होल करंट कैरियर्स बनते रहते हैं क्योंकि बॉन्ड्स ब्रेक होते रहते हैं। एक जीरो केल्विन टेम्परेचर होता है जहाँ पे कोई भी बॉन्ड ब्रेक नहीं होगा, but any temperature, even room temperature या इवन जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, कोई सर्दी का माहौल चल रहा है कहीं पे, कहीं कहीं इलाकों में इंडिया में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, फिर भी माइक्रोचिप सेंसर्स काम कर रहे हैं ना हर जगह, है ना, आप लोग मेरे लेक्चर्स देख पा रहे हो, सुन पा रहे हो, that is because even at that point covalent bonds can break, है उस टेम्परेचर पे भी ब्रेक होते हैं। तो आपको यहाँ पे ये मेन पॉइंट समझ में आए, मैंने लिख भी दिए नीचे, एक बार जल्दी से देख लेते हैं कि they have four electrons, इनकी वैलेंसी फोर होती है, तो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन्स है और कोवेलेंट बॉन्ड से ये सिलिकॉन बने हुए हैं। एंड uh, जिस तरह से इसमें एक बॉन्ड ब्रेक होने पे equal number of electron and hole बन रहे हैं, इलेक्ट्रॉन होल पेयर बन रहा है ना, इसको हम ऐसे भी कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन होल पेयर बनता है, इलेक्ट्रॉन भी बनता है तो एक साथ उसके साथ में होल भी बनता है, जहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ वहाँ पे एक होल भी बना। हमने इसको बैंड थ्योरी में ऑलरेडी समझ रखा है कि इलेक्ट्रॉन इसमें जाता है और होल इसमें रहता है और दोनों हेल्प करते हैं कंडक्शन में। तो क्या हम बच्चों प्योर सेमीकंडक्टर्स के लिए ये बोल सकते हैं कि number of free electrons and hole are equal, number of electrons in conduction band and number of holes in the valence band will always be equal if it is a pure semiconductor. जब मैं आप आपको बार बार प्योर बोल रहा हूँ क्योंकि इसकी एक इम्प्योर फॉर्म भी है, उसे भी हमें डिटेल में समझना है। इम्प्योर को बोलते हैं हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। एक हेडिंग तो आपको बनानी इंट्रिंसिक माने प्योर, है ना, कीवर्ड्स, सिर्फ कीवर्ड्स लिखो, जो चीज़ें आपको शॉर्ट नोट्स में लिखनी है वो है इंट्रिंसिक यानी कि प्योर, यानी कि प्योर सिलिकॉन डायग्राम बना सकते हैं। एक बॉन्ड ब्रेक हुआ, इलेक्ट्रॉन होल पेयर की फॉर्म में यहाँ पे जनरेट हुआ है। एंड बच्चों number of electrons in the conduction band will always be equal to number of holes in the valence band. These are electrons which are free electrons. Conduction band में वही इलेक्ट्रॉन है जो कि फ्री फॉर्म में है, मतलब कि कंडक्शन में हेल्प। ठीक है, ये बात क्लियर सभी को, सारे पॉइंट्स। चलिए अब इस इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में देखो कुछ और पॉइंट्स, दो पॉइंट्स अपन ने पीछे वाले पेज पे देखे। तो प्योर सेमीकंडक्टर है ये, इंट्रिंसिक मतलब प्योर होता है, इसमें इम्प्योरिटी अब जीरो तो नहीं हो सकती है ना, मतलब कम हो सकती बट जीरो नहीं हो सकती। तो व्हाट ऑर्डर में आप इम्प्योरिटी रख सकते, तो impurity must be less than one in ten to the power eight parts, है ना। Ten to the power eight is hundred million, मतलब हंड्रेड मिलियन मतलब कितना हो गया आपको पता है, वन मिलियन इज टेन लाख, तो ये दस करोड़ में है ना आपकी ten to the power eight parts क्या हो जाएगा कि दस करोड़ में एक एलिमेंट, एक एटम हो सकता है जो कि किसी और एलिमेंट का हो गया, बाकी सारे सिलिकॉन होने पड़ेंगे, है ना, बाकी सारे nine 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 silicon के एटम्स होने पड़ेंगे। One in ten to the power eight must be some other element, can be some other element, but उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तभी जाके वो इंट्रिंसिक कहलाएगा। तो ये इंट्रिंसिक की एक हो गई आपकी पैरामीटर हो गया, इतनी इम्प्योरिटी इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। And because of these less number of charge carriers, तो देखना यहाँ पे एक नुकसान है, प्योर सेमीकंडक्टर से हमें एक्चुअली कोई फ़ायदा नहीं हुआ। प्योर सेमीकंडक्टर को यूज़ करना एक तरह से हमारे लिए प्रैक्टिकली यूज़फुल नहीं है, है ना, क्योंकि हो क्या रहा है बच्चों कि इसमें जो नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स है, इसमें जो इलेक्ट्रॉन और होल्स हैं वो कोवेलेंट बॉन्ड ब्रेक होके हमें मिल रहे हैं, तो उतने नहीं मिल रहे हैं जितने हमें संख्या में चाहिए, उतने नहीं मिल रहे। तभी तो आपको मालूम होगा कि जो कार्बन फैमिली है वो एक्चुअली इंसुलेटर होती है, unless you provided enough energy, thermal energy या हीट करके एनर्जी जब तक हम नहीं देते तब तक वो कंडक्ट नहीं करते। ये हमने लास्ट लेक्चर में भी सीखा है। तो तब तक वो यूजफुल नहीं है, हमें एक्चुअली उसको इम्प्योर करके यूज़ में लेना है। तो उस पॉइंट पे मैं आता हूँ जल्दी से। Because of the less, there are less number of charge carriers at room temperature, they don't really have a practical use, है ना। हम ऑलमोस्ट uh, ये सोचते हैं, शुरुआत में हम ये सोचते हैं कि यार प्योर फॉर्म होने यानी कि अच्छी बात होती होगी, बट अपेरेंटली यहाँ पे प्योर फॉर्म उतने किसी काम के नहीं है हमारे, क्योंकि नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स कम है। uh, एक बार आप देखो चार्ज कैरियर्स कहाँ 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 से आ रहे हैं, आपके ब्रेकिंग ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड से आ रहे हैं। ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड्स इतना आसान तो नहीं है, तो कंडक्टिविटी इसकी लो रहती है और उतना प्रैक्टिकली यूजफुल नहीं रहता है, ठीक है। और एक देखना, और आपको फर्मी लेवल का कंसेप्ट बताया था लास्ट क्लास में, तो Fermi level of pure semiconductors, please note this point down. Fermi level of pure semiconductors, intrinsic semiconductors is exactly at the centre of CB and VB. Conduction band और वैलेंस बैंड के बीचों बीच आपको एक लाइन दिख रही है, that line is the Fermi level E F, है ना। मैं मैंने आपको बताया था कि ये फर्मी लेवल कौन सा लेवल है। जीरो डिग्री पे जो भी इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो इसके नीचे के लेवल पे होंगे, है ना। मैक्सिमम इतने हो सकते हैं जीरो डिग्री पे, या इससे नीचे हो सकते हैं, इससे ऊपर नहीं हो सकते। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हैं जीरो केल्विन पे, है ना, नॉट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड नहीं। और <laughs> कई बच्चे तो अलग ही दुनिया में रहते हैं, जीरो मतलब एब्सोल्यूट जीरो। तो ये आपको ऊपर के लेवल पे नहीं दिखेंगे, नीचे ही दिखेंगे, बट धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ाने पे कंडक्शन बैंड। तो this in this case pure semiconductors में ये बिल्कुल बीचों बीच यानी कि सेंटर में होता है। ये है अपनी कहानी इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो अगर ये यूजफुल नहीं है तो हम इन्हें पढ़ क्यों रहे हैं? क्योंकि इन्हीं से, इन्हीं को यूज करके बच्चों आप बनाते हैं एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स, है ना। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर लिखो, हेडिंग बनाओ। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स को हमें आज डिटेल में एक्सटेंसिवली पढ़ना है, and these are made from intrinsic pure form को इम्प्योर करके बनाते हैं। बट इम्प्योरिटी ऐसे नहीं कुछ भी कचरा डाल देंगे, सोच समझ के चीज़ को ऐड करेंगे। हम उसमें ऐड कर सकते हैं, देखना प्योर सिलिकॉन में ये प्योर फॉर्म है, ये इंट्रिंसिक फॉर्म है आपकी। और ये डायग्राम में आपको बेसिकली जो ग्रे डॉट है वो सिलिकॉन है और डॉट छोटा वाला ब्लैक जो है वो इलेक्ट्रॉन है बताया हुआ है। Perfect symmetry, purity is 100%, that is the pure semiconductor, intrinsic semiconductor. But उसमें आप एक डोपिंग कर देते हैं। तो यहाँ पे डोपिंग का मतलब क्या है? डोपिंग मतलब इम्प्योरिटी को ऐड करना, ठीक है। That is how in fact you prepare an impure semiconductor. Extrinsic माने इम्प्योर, एक्सट्रिंसिक माने इम्प्योर, एंड जिस प्रोसेस से उसको इम्प्योर करते हैं, the process of adding of impurity is called doping, ठीक है। तो ये डोपिंग हमारे फायदे के लिए हम कर रहे हैं, ये वो डोपिंग नहीं है जो कि आप अदरवाइज सेंस में लेते हैं, जैसे एथलेटिक्स में कुछ डोपिंग के चार्जेस लग जाते हैं किसी एथलीट पे, that is definitely not a good thing, but this one is going to help us increase the number of charge carriers. We'll see how exactly. तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि फॉस्फोरस को अगर ऐड कर दिया है ना, एक सिलिकॉन को निकाल के फॉस्फोरस को ऐड कर दिया तो इम्प्योरिटी आपने ऐड करी है। आपने एक सिलिकॉन को निकाल के अगर बोरॉन को ऐड कर दिया या बोरॉन फैमिली से किसको ऐड कर दिया तो आपको मिलते हैं पी टाइप या एन टाइप सेमीकंडक्टर्स। तो ये P type N type semiconductors क्या है? एक्सट्रिंसिक के फिर से दो टाइप हैं। एक्सट्रिंसिक के दो टाइप्स में आप पहला लिखेंगे बच्चों, डिटेल में लिखेंगे। एक्सट्रिंसिक का पहला टाइप है जब आपने एक पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करी है, है ना? तो ये एक तो वैसे ओवरऑल देखें तो हमने सबसे पहले पढ़ा कि इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, ठीक है, फिर हम पढ़ रहे हैं एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, और उसमें भी ये ए टाइप है बेटा, है ना, उसमें भी क्या है, ये ए टाइप है जिसे आप बोलेंगे N type semiconductor. N type semiconductor कैसे बनता है? By adding of a pentavalent impurity. Pentavalent मतलब पांच उसकी वैलेंसी है, चार के बजाय अब आउटर मोस्ट, आउटर मोस्ट ऑर्बिट में पांच इलेक्ट्रॉन है, और उसमें पेंटावेलेंट इंप्योरिटी में आपको कौन से ग्रुप के एलिमेंट्स ऐड करने का मौका मिलेगा? फॉस्फोरस देखो एक प्राइम एग्जांपल है जो पिछले पेज पेपर ने लिया, उसके अलावा आर्सेनिक ना, एंटीमनी, इस तरह के बहुत सारे पेंटावेलेंट एलिमेंट्स जो है वो अगर आप सिलिकॉन की जगह ऐड करते हो तो देखो होता क्या है। तो यहाँ पे होता यह है कि यहाँ पे जब तक सिलिकॉन था तब तक तो चार कोवेलेंट बॉन्ड्स बन रहे थे, ठीक है। आपने जैसे एंटीमनी को ऐड किया है बीच में, एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन अब एंटीमनी के पास है, वो इलेक्ट्रॉन किसी भी कोवेलेंट बॉन्ड में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, तो this will now be free for conduction.
ना, ये इलेक्ट्रॉन फ्री है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन अभी कोवेलेंट बॉन्ड में प्रेजेंट नहीं है। तो अब आपको बॉन्ड ब्रेक करके फ्री इलेक्ट्रॉन जनरेट करने की जरूरत नहीं, जैसे प्योर में करते थे। आपको रादर ये एक्स्ट्रा मिल रहा है ना, ये एक्स्ट्रा मिल रहा है एक तरह से, मतलब आपको कंडक्शन के लिए हेल्प करेगा। And these free electrons are then contributing to current. This is called a donor impurity also, है ना, क्योंकि ये एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है कंडक्शन के लिए, तो इन्हें हम डोनर इम्प्योरिटी भी कहेंगे। Please write these words down. आपने एक्सट्रिंसिक मतलब इम्प्योर समझा, process of adding impurity doping समझा, और अभी इसमें ए टाइप यानी कि एन टाइप सेमीकंडक्टर देखो बनता है पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी ऐड करने से। The elements who have 5 valency add करते तो आपको मिलता क्या है बच्चों, क्योंकि ये एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं आपको, एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, डोनर इम्प्योरिटी, इन्हें हम एन टाइप सेमीकंडक्टर कहेंगे। तो जो भी वर्ड्स मैंने हाईलाइट किए हैं उन्हें लिख ज़रूर लें। एक्सट्रिंसिक में यानी कि इम्प्योर सेमीकंडक्टर्स में सेकंड, फर्स्ट टाइप है एन टाइप, सेकंड हम पी टाइप पे भी आ रहे हैं, ठीक है। तो एन टाइप के लिए आपने क्या ऐड करना है, 5 वैलेंसी वाला कोई भी एटम है ना, देखना यहाँ पे पीछे आपने एक सिलिकॉन को हटा के फॉस्फोरस ऐड कर दिया। जब सिलिकॉन तो मस्त 4 वैलेंसी वाला था, 4 कोवेलेंट बॉन्ड बना के बैठा ही था, उसको तुमने निकाल दिया, उधर पेंटावेलेंट यानी कि फॉस्फोरस ऐड कर दिया। अब फॉस्फोरस के पास वो एक एक्स्ट्रा है ना, जैसे पी सी एल फाइव बनता है। पी सी एल फाइव में क्या होता है, कोवेलेंट बॉन्ड्स होते हैं या आयनिक बॉन्ड्स होते हैं, लाइव चैट में लिखना। जैसे पी सी एल फाइव है तो that tells you that phosphorus has a 5 valency, ठीक है। उसके बाद ये 4 तो बॉन्ड्स बन गए इसके, 4 इलेक्ट्रॉन्स के, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्री है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फ्री है तो वो एन टाइप सेमीकंडक्टर कहलाएगा। और जब ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी को ऐड करेंगे, boron is which family now, what is the valency of boron, तो बच्चों एक्सट्रिंसिक में भी बी टाइप है ना, सेकेंड टाइप का हो गया P type semiconductor. P type कैसे बनता है, by addition of a trivalent impurity. Trivalent मतलब 3 उसकी वैलेंसी होनी चाहिए, वैलेंसी 3 होनी चाहिए। कौन सा ग्रुप आएगा, बोरॉन फैमिली आएगा, बोरॉन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, गैलियम, इंडियम हो गया, ये एग्जाम्पल हो गए। तो इमेजिन करिए आपने एक सिलिकॉन को निकाल के वहाँ पे बोरॉन फिट किया, बोरॉन 1 2 3 ही कोवेलेंट बॉन्ड बना पाएगा। बोरॉन बोलेगा मैं एक तो लाया ही नहीं, क्या आप मुझे यहाँ पे माफ़ कर देंगे, मेरे पास है ना, यहाँ पे सिलिकॉन के एटम्स ने इसे घेर लिया, बोरॉन कहाँ है तेरा एक सिंगल इलेक्ट्रॉन, मस्त उसको चमाट वमाट भी मारा। बोरॉन बोल रहा है यार मेरे पास तो नहीं है, क्या करोगे, बोलेंगे चल ठीक है, अपने पास वैसे भी बहुत सारे सिलिकॉन दोस्त हैं। तो यहाँ पे इसके पास जो एक इलेक्ट्रॉन की कमी रह गई, यानी कि उसको हम होल कह देंगे। Where there is suppose to be an electron, if it is not there then that point is a hole.
Which also helps us in conduction. Hole भी तो कंडक्शन में हेल्प करेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग मूव करेगा। कैसे मूव करता है अपने को पता है, बॉन्ड से बॉन्ड, बॉन्ड से बॉन्ड। मोबिलिटी थोड़ी कम होती है लेकिन चलो लाया तो सही कुछ, है ना। क्या लाया है, ये एक होल लाया है और ये एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहलाएगा क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है। तो ये आपकी ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज क्योंकि एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखती है, उस होल में एक इलेक्ट्रॉन फिट होने की टेंडेंसी रखती है, तो इन्हें हम एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकती हैं। और ओवरऑल क्योंकि ये होल का एडिशन करवा रही है, इसे हम पी टाइप सेमीकंडक्टर कहते हैं। यहाँ तक सारे पॉइंट क्लियर है? यहाँ पे हाँ कोवेलेंट बॉन्ड होता है पी सी एल फाइव में। You are studying your chemistry, ठीक है, क्योंकि आयनिक तो बन नहीं सकता। फॉस्फोरस के चार इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए उसकी बहुत पिटाई करनी पड़ेगी, इतना इजीली हो नहीं पाएगा, देगा ही नहीं वो तुम्हें। और एक पी सी एल थ्री होता है, उसमें एक लोन पेयर होता है, राइट। पी सी एल थ्री में दो इलेक्ट्रॉन एक लोन पेयर की फॉर्म में होते हैं, स्टेबल होते हैं। तो ये दोनों समझ में आ गए, बड़े आसान है, है ना। इसको मैं ज़्यादा बताना नहीं चाहता क्योंकि बेहद ही ऑब्वियस है, इतना तुम केमिस्ट्री पढ़ते हो कि यार चार वैलेंसी वाले सिस्टम में पांच वैलेंसी वाला एक डाल दिया तो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन आ रहा है इसलिए एन टाइप नाम दिया गया है। उसी में अगर इम्प्योरिटी रही ट्राइवेलेंट, यानी कि बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, इन नाम को याद रखें तो, तो याद ही होगी पूरी टेबल। तो ये बोरॉन आपका एक होल ऐड कर रहा है सिस्टम में, पहले होल नहीं था अभी है, बिना बॉन्ड के ब्रेक हुए होल आ गया है, मतलब यहाँ पे हम बोल सकते हैं this is your P type semiconductor. Okay, so let's answer this question quickly. इस सवाल का उत्तर मुझे चाहिए अगले दस सेकंड में, ठीक है। बी लिखने वालों मार खाओगे। A is the correct answer, is the right answer. Small impurity is added to germanium, silicon के बजाय जर्मेनियम, जर्मेनियम के चार एटम्स अगर एक जर्मेनियम को घेरे हुए थे, फिर इस जर्मेनियम को आपने निकाल के यहाँ क्या इम्प्योरिटी ऐड करनी है बच्चों, ट्राइवेलेंट बोरोन को ऐड किया आपने। बोरोन इन तीन के साथ बना लेगा, यहाँ पे एक ही इसके पास इलेक्ट्रॉन इसके पास है ही नहीं, ये होल के कारण, because of this hole आ, आपको पी टाइप सेमीकंडक्टर मिलेगा। A is the correct answer. Trivalent substance डालना पड़ेगा। इन डायग्राम्स को बना लो यार, स्पेशली जिन्होंने बी लिखा है, इन डायग्राम्स को बना लो प्लीज़, है ना, इन दोनों को बना लो। इनमें से ये देखो बोरॉन ऐड किया है तो यहाँ पे एक होल दिख रहा है आपको, इनको बना लो। और क्या मैं बच्चों एक चीज़ बोल पाऊंगा, सुनना आप मेरी बात, क्या मैं एक चीज़ बोल पाऊंगा कि पी टाइप में majority number of charge carriers are holes? क्या मैं बोल पाऊंगा पी टाइप में majority charge carriers will be holes, क्योंकि एक्सेप्टर इंप्योरिटी आपने डाला है, एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी रखता है इलेक्ट्रॉन को, मतलब होल होगा। और उसको मैं मैथमेटिकली कैसे लिखूंगा, I will write कि majority number of charge carriers holes हैं या इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसमें अपने को पता है कि होल बन रहा है because of this trivalent, majority charge carriers and minority charge carriers electrons हो गए। सेम चीज क्या हम पेंटावेलेंट इंप्योरिटी के लिए भी लिख सकते हैं, बट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स में यहाँ पे कौन मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन होगा, इलेक्ट्रॉन या होल? जल्दी से बताएं। मेजॉरिटी चार्ज कैरियर इलेक्ट्रॉन होंगे या होल होंगे इन अब पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड की है, मतलब एन टाइप सेमीकंडक्टर है, तो नाम से ही पता चल रहा है कि इलेक्ट्रॉन्स की संख्या यहाँ पे, फ्री इलेक्ट्रॉन्स की संख्या यहाँ पे होल्स से अधिक होगी। क्या यहाँ पे होल्स होंगे? क्या आपको लग रहा है यहाँ पे होल्स होंगे ही नहीं? Then you are mistaken, क्योंकि जब सिर्फ सिलिकॉन था तब भी होल्स और इलेक्ट्रॉन थे, लेकिन दोनों इक्वल नंबर में थे, प्योर सेमीकंडक्टर में दोनों इक्वल संख्या में थे। लेकिन because of the addition of impurity what has happened, इनके अलावा इनके ऊपर एन टाइप में इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो गए हैं, पी टाइप में होल्स ऐड हो गए हैं एक्स्ट्रा, और ये भी बात आपको समझ में आ गई है। तो चलिए आते हैं बच्चों इसी कंसेप्ट पे, एक टेबुलर फॉर्म में डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। टेबल में दोनों साइड को कंपेयर कर सकते हैं, एन टाइप को और पी टाइप को। आप भी एक टेबल बना लें, कंपेयर करेंगे वन बाय वन, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम, सबसे पहली पॉइंट हम क्या बोल रहे हैं बच्चों कि मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन है एन टाइप में, मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन है। एन टाइप बनाने के लिए आपने पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ऐड करी होगी, एन टाइप बनाने के लिए आपने इन पॉइंट्स को लिख ले, क्योंकि दो तीन हफ्तों बाद आप भूल जाएंगे। आप लोगों ने <laughs> आप लोगों ने सेमीकंडक्टर चैप्टर जितना लेट हो सके पढ़ना चाहिए, जैसे क्लास ट्वेल्थ के एंड में आ रहा है, है वैसे कंडक्शन वगैरह की बातें तो करंट इलेक्ट्रिसिटी के साथ कर सकते थे, बट रीज़न ये है कि ये एंड में लिया जाता है क्योंकि वॉलेटाइल टॉपिक है, इजीली फॉरगेटफुल है। ऐसे दो तीन टॉपिक और होते हैं, E M waves, magnetic properties of matter, है ना, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर का जिक्र मैंने पहले भी थोड़ी दिन पहले किया था रेडियो एक्टिविटी के लेक्चर्स के दौरान।
Earth magnetism, permanent magnets, magnetic properties में हिस्टरेसिस मालूम है क्या आपको? इफ़ नॉट, हमने रिसेंटली स्पेशल क्लासेस में वो किए, दस दिन पहले किए, टर्म वन से पहले किए, ताकि टर्म वन में भी हेल्पफुल हो जाए। कुछ दिनों बाद हम और भी टॉपिक्स करेंगे स्पेशल क्लास में, ताकि आपके रिवाइज हो जाए, फिर से रिवाइज हो जाए साल में ऑलरेडी। तो पेंटावेलेंट ऐड करके एन टाइप बन रहा है, ट्राइवेलेंट ऐड करके पी टाइप बन रहा है। ट्राइवेलेंट में बच्चों मेजॉरिटी चार्ज कैरियर्स कौन थे? होल्स, अभी ये पी टाइप कहला रहा है। और माइनॉरिटी में भी चार्ज कैरियर्स हैं, ये बात ना भूलें। इलेक्ट्रॉन यहाँ पे माइनॉरिटी में है, ठीक है, और होल्स यहाँ पे माइनॉरिटी में है। तो ये चीज़ आपने पीछे नहीं लिखी तो अभी ज़रूर लिखें। सेकेंड पॉइंट कि भाई कौन मेजॉरिटी में कौन माइनॉरिटी में, आपको लिख के समझ में आ जाएगा। अच्छा, क्या हम फिर बोल सकते हैं कि the corresponding current because of electrons will be more than holes? फिर इलेक्ट्रॉन और होल दोनों की वजह से करंट होता है, क्योंकि सेमीकंडक्टर्स में दोनों चार्ज कैरियर्स करंट में कंट्रीब्यूट करते हैं ना। तो क्या इलेक्ट्रॉन और होल दोनों की वजह से करंट होगा? किसका ज़्यादा होगा? जिसकी संख्या ज़्यादा होगी, है ना। और करंट का फॉर्मूला क्या है? करस्पॉन्डिंग मोबिलिटी कितनी ज़्यादा होगी, किसकी ज़्यादा होगी? कंडक्टिविटी का देखो ये फॉर्मूला है, conductivity in terms of number, mobility and charge. आपने कंडक्टिविटी अगेन करंट इलेक्ट्रिसिटी के टॉपिक्स हैं सारे, मोबिलिटी वगैरह ये सब हमने डिस्कस किए, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। तो आप देखोगे यहाँ पे कंडक्टिविटी भी क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ही ज़्यादा है तो इलेक्ट्रॉन की टर्म आ गई, होल्स की वजह से ज़्यादा है तो होल्स की टर्म्स आ गई, है ना। आइडियली क्या होना चाहिए? दोनों की वजह से होना चाहिए। आइडियली क्या होना चाहिए कि N E mu E plus N H mu H दोनों का होना चाहिए, बट ये संख्या इससे बहुत ज़्यादा है, मच मच ग्रेटर है। आप देख रहे हो, not just greater, much much greater है। तो most of the conductivity is due to electrons only in N type and most of the conductivity is due to holes only in P type, क्योंकि number is much much greater. तो ये कंडक्टिविटी भी आप लिख सकते हैं। और देखना बच्चों, ये एक क्वेश्चन आपको अभी सोच के समझ के अगेन 15 सेकेंड्स के अंदर करना है, क्योंकि ऐसे भी देखो question, if you are lucky तो ऐसे क्वेश्चन आप JEE Main में यू आर लकी तो ऐसा स्ट्रेट फॉरवर्ड एक क्वेश्चन आ जाएगा। जिन बच्चों ने इतना सा भी पढ़ा है, इतना सा भी थ्योरी देखा है, 20 मिनट का भी, they will be able to answer. क्या पूछ रहा है क्वेश्चन? कि इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन इतनी पर सेंटीमीटर क्यूब है ना बच्चों। ये क्या नंबर है? यही वो एन ई है, number of electrons, number of free electrons per unit volume.
पर मीटर क्यूब भी दे सकते हैं, ये वाला सेंटीमीटर क्यूब दे रहा है। एंड होल्स की कॉन्सेंट्रेशन यानी कि एन एच यहाँ पे दे रखी है। क्या हम देख पा रहे हैं कि सच में N E is much much greater than N H? क्या हम देख पा रहे हैं कि 80 into ten to the power twelve और 5 into ten to the power twelve में 80 वाला यार कई गुना ज़्यादा है, है ना, कई गुना ज़्यादा है। तो डेफिनेटली हम इसे क्या बोलेंगे, ये एन टाइप सेमीकंडक्टर हुआ। ठीक है, इस पॉइंट पे आपका ए आंसर आ जाना चाहिए। Number of electrons is more than number of holes, this clearly N type semiconductor. ठीक है, अब जब इस तरह की कंसंट्रेशंस देखो आपको दे रखी होती है तो एक और फॉर्मूला है जो कि आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, फोकस करना आपको यहाँ पे। अभी तक मैंने आपको बताया इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स सेम है, है ना, एंड एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स में दो पॉसिबिलिटी हो जाती है, एक एन टाइप में इलेक्ट्रॉन्स की होल्स के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है और एक पी टाइप में होल्स की इलेक्ट्रॉन्स से बहुत ज़्यादा है। ठीक है, ये आपको अभी तक बताया। अब अगर आपको इनिशियली सिलिकॉन में कितने फ्री इलेक्ट्रॉन्स और फ्री होल्स दे रखे हैं, सपोज ये दे रखा है, तो इसे हम बोल देते हैं let's say this is equal to N I. बच्चों ध्यान देना यहाँ पे ये क्या चीज़ है, एन आई के इनिशियली जब प्योर फॉर्म में सिलिकॉन था तो कितने number of electrons and holes थे पर यूनिट वॉल्यूम, है ना। इस N I is the charge density of either type of charge carriers in intrinsic, है ना, in the pure form. N I आपको क्या दे रहा है, एक तरह से इनिशियल चार्ज कैरियर्स, इलेक्ट्रॉन के भी उतने ही होंगे, होल्स के भी उतने ही होंगे, तो चाहे किसी का भी ले लो क्योंकि प्योर फॉर्म है, चाहे कोई सा भी ले लो, दोनों सेम है। Then there is one relation you should write which is N I square equal to N E into N H for extrinsic semiconductors. ये फॉर्मूला लिखो जल्दी से, ये formula for both types of, कौन से दो टाइप सेमीकंडक्टर्स, है ना, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स दो टाइप के होते हैं, दोनों के लिए ये एक फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं। ठीक है, क्या है फॉर्मूला, क्या है कि इनिशियल का जो नंबर ऑफ कॉन्सेंट्रेशन है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या होल्स है, वो इलेक्ट्रॉन और होल में इस तरह से आ, है ना डिवाइड करके निकल सकते हैं। इसका मतलब क्या है, इस, इस फॉर्मूले का एक तरह से सोर्स क्या है या फॉर्मूला क्यों वर्कआउट करेगा। पहली बात तो डायमेंशनली फॉर्मूला करेक्ट है दोनों साइड में, number per metre cube, number per metre cube इस तरह का यूनिट्स आएगा, इस तरफ पर मीटर क्यूब का भी स्क्वायर हो रहा है तो सही है। And this is also telling you कि देखना अगर आप जैसे एन टाइप सेमीकंडक्टर बनाते हो, है ना, अगर आप देखो इस स्टेट से एन टाइप पे आ रहे हो तो क्या हो रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ रहा है। तो जितना नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का इंक्रीज होगा उतना ही नंबर ऑफ होल्स का डिक्रीज भी हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपको ये चीज़ कह रहा है। क्या बोल रहा हूँ मैं, जब भी आपने एक प्योर से इम्प्योर बनाया, लेट्स से एन टाइप बनाया, आपने इलेक्ट्रॉन की संख्या नेचुरली बढ़ा दी, इंक्रीज करवा दी by addition of pentavalent impurity, ताकि एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन रहे। बट यार वो इलेक्ट्रॉन कुछ होल्स को भी डिस्टर्ब करेगा, तो वो होल्स की संख्या क्या हो जाएगी, decrease, and multiplication will remain same, multiplication of these two will remain same as the initial value. तो ये एक छोटी सी अंडरस्टैंडिंग मैंने दी है, थोड़ी और अंडरस्टैंडिंग में क्वेश्चन से आपको समझाऊंगा। Question number 3 is a very straightforward question, again something that can be asked in a JEE और NEET exam any day. You are lucky, specially if you are lucky, क्योंकि ने वही बात है कि तीस, बीस तीस मिनट का कोई टॉपिक पढ़ लिया तो फिर क्वेश्चन आ गया तो और क्या चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन देखो ध्यान से और आंसर करने की पूरी कोशिश करो कि आपको प्योर सिलिकॉन में number of density of electron and holes दे रखा है। व्हाट इज दिस बच्चा, ये क्या दिया हुआ है आपको, N I, initial number of electron and hole will be same, number of these two is equal to each of these two is 2 into 10 to the power 16 per meter cube, है ना, माइनस थ्री मतलब पर मीटर क्यूब। और डोपिंग क्या हो गया है, डोपिंग विद किसके साथ कर रहे हैं, इंडियम के साथ। इंडियम के साथ होल डेंसिटी इंक्रीज हो जाएगी क्या? क्या इंडियम आपका पेंटावेलेंट इंप्योरिटी है, फॉस्फोरस ग्रुप में है, और क्या उससे नंबर ऑफ होल की डेंसिटी को इंक्रीज हो रही है? बच्चा नंबर ऑफ होल अब हो गया है 4.5 into ten to power 22। आपको बताना है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं in that impure form, in that N type, in that, ये कौन सा है, पी टाइप है या एन टाइप है, ये भी बताना आपको। डोप्ड सिलिकॉन में जो आपको मिल रहा है वो पी टाइप है एन टाइप है, ये भी कमेंट्स में बताना और आंसर बताना। ऑब्वियसली मैं आंसर के लिए वेट कर रहा हूँ। अभी तक अगर आपका आंसर नहीं आया तो जल्दी करना, थोड़ा सा जल्दी करना। आंसर शुड बी बी, है ना, B for Bombay should be the answer of this question again. तो कैसे कर रहे हैं हम इसे, फॉर्मूला तो आपको बताया ही मैंने।
N I square equal to N E N H है ना, और एन ई चाहिए आपको, N I square divided by N H कर देना है। एन आई का स्क्वायर करने में थोड़ी सी मेहनत, four into ten to the power सोलह का बत्तीस हो गया, डिवाइडेड बाय एन एच है ये four point five into ten to the power twenty two. कोई भी देख सकता है कि ये इस नंबर को देगा ना, four divide by four point five will definitely be ten by eleven, तो eight point eight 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 ऐसा नंबर आता है ना, तो वो एट पॉइंट एट नाइन बोल सकते हैं, बोल सकते हैं। Ten by eleven into ten to the power ten था तो टेन टू द पावर नाइन भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो आपको आ गया, ये तो कैलकुलेशन होके आंसर भी आ गया। मतलब भी तो समझना है कि हमें अगर ये इनिशियल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी थे और होल्स भी थे, ध्यान देना, और यहाँ पे होल्स की संख्या आप बढ़ा दिए, डेफिनेटली होल्स अगर ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन्स कम आ रहा है, देखो टेन टू पावर नाइन के ऑर्डर में आ रहा है, तो this is a P type semiconductor. पहली बात तो पेंटावेलेंट आप ऐड कर रहे हो तो होल्स, सॉरी ट्राइवेलेंट आप ऐड कर रहे हो, this trivalent no, indium is trivalent, तो उसमें आपके होल्स की संख्या बढ़ गई है, मतलब कि वो पी टाइप सेमीकंडक्टर हो गया, है ना। ये आपको एक तो पता चलना चाहिए। और इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो गई, अभी हमने निकाला एन ई की value eight point eight nine into ten to the power nine. क्या हम बोल सकते हैं कि ये वाला इंक्रीज हो रहा है, ये वाला बच्चों डिक्रीज हो रहा है, ये वाला डिक्रीज हो रहा है। तो एक जिस ऑर्डर में इंक्रीज करेगा दूसरा वाला उतना ही ऑर्डर में डिक्रीज करेगा कंसंट्रेशन के, है ना। दिस मेक सेंस कि ये इंक्रीज कर रहा है तो इसको फिर डिक्रीज करना पड़ेगा, दोनों कंपनसेट हो जाएंगे इनिशियल कंसंट्रेशन के हिसाब से। ये भी एक टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, आई थिंक आपको समझ में आया ये बात। देखो एक टाइप का और क्वेश्चन आया भी हुआ पास्ट में, आगे भी आएगा, उसकी भी अंडरस्टैंडिंग बता देता हूँ। These are all some very you know like five five minute, पाँच मिनट के कंसेप्ट हैं सब ना, तो इनको लिखते ज़रूर रहें। There might be a chance के आपको ऐसा नहीं कि पूरा क्वेश्चन उतार के कुछ बहुत ही uh, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही uh, बोलते हैं पूरी उनकी पेशेंस बताती है कि कैसे पूरा क्वेश्चन लिखेंगे और नीचे पूरा सॉल्यूशन बहुत सुंदर अक्षरों में लिखेंगे। That will never help you. तो वो किसी भी कंपटीशन में लिख के ले लो, that will never ever help you except आपका टाइम बर्बाद होगा ना। आप पूरा सवाल लिख रहे हो इस उम्मीद में कि बाद में जब हम इस सवाल को देखेंगे तो वो तो सवाल ऑलरेडी पीडीएफ में है और उसका सोल्यूशन भी हैंड रिटन, आपको आना चाहिए मैं कैसे लिख पाऊँ एग्जाम में ना। मैंने ये आइडिया और ये आइडिया दिमाग में रखा, थोड़ा बहुत कैलकुलेशन किया ताकि दिमाग में हमेशा के लिए रहे, बट आपकी नोटबुक बहुत ज़्यादा सुंदर होगी तो आई थिंक टाइम ही आपको ज़्यादा लगेगा। उस, उस सुंदरता को आप, अ, जब बोर्ड एग्ज़ाम है तब दिखाएं, जब सब्जेक्टिव एग्ज़ाम है तब दिखाएं। ये सारे कंपटीशन में आपको हेल्प करेगा। जेई तो जस्ट एक स्टेज है ना, एक पहला एग्ज़ाम है। जेई और नीट आपके, आपकी करियर का पहला कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है। That won't be the last exam you give all the, है ना, जैसे ट्वेल्थ के बाद एक देना है, उसके बाद ग्रेजुएशन के बाद एक देना है और होपफुली उसके बाद भी देना है। या आप लोगों को ध्यान रखना है कि JEE and NEET is just the very first competitive exam of your life. उसको अगर टैकल करना सीख लिए तो लाइफ में और भी आएंगे, ठीक है। ग्रेजुएशन के बाद आ सकता है गेट एग्ज़ाम अगर इंजीनियर हो तो, जीआरई एग्ज़ाम अगर अब्रॉड में इंजीनियरिंग के अप्लाई, अप्लाई कर रहे हो, एमबीए में जाना है तो CAT exam and GMAT exam abroad के लिए, एंड पीएससी एग्ज़ाम, सरकारी exam, UPSC exam, state PSC exam, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का यही तरीका है ना कि आपको आइडियाज़ दिमाग में रखने हैं और एग्जीक्यूट करना है एग्ज़ाम हॉल में, और वो एग्जीक्यूशन की जितनी प्रैक्टिस करोगे ना उतना फ़ायदा है। एग्ज़ाम हॉल में you won't have बहुत सुंदर से लिखने का टाइम, प्लीज़ उस तरह की सिचुएशन में वर्क करो हमेशा। आ जाओ, देखना नेट करंट किसी भी सेमीकंडक्टर में क्या होगा, कंडक्टिविटी भी कितना होगा, in any case P type हो, एन टाइप हो या प्योर फॉर्म हो। देखना एक आइडिया अपन लगा सकते हैं कि दोनों इलेक्ट्रॉन और होल की वजह से करंट ऐड हो जाएगा। अच्छा, ऐड होगा या सब्ट्रैक्ट होगा? करंट जो होगा वो इलेक्ट्रॉन होल दोनों के मूवमेंट की वजह से आ रहा है। आपको जैसा एक एग्जांपल भी दिया था लास्ट क्लास का ही है ये कि पॉजिटिव और नेगेटिव आपने ऐसे कनेक्ट किया तो अपने को पता है कि इलेक्ट्रॉन्स कैसे मूव करते हैं। कॉपर में भी वायर में भी इलेक्ट्रॉन्स बच्चों कैसे मूव कर रहे हैं, ये छोटे छोटे इलेक्ट्रॉन्स हैं ना, ये कैसे मूव करते हैं, in the direction opposite to the conventional current. तो कन्वेंशनल करंट पॉजिटिव से नेगेटिव है, कन्वेंशनल मतलब मान्यता, अपने माना है कि प्लस से माइनस में पॉजिटिव चार्ज होता है अगर कॉपर में फ्री तो वो ऐसे मूव करता है, बट अपने को बाद में पता चला कि इलेक्ट्रॉन है अल्टीमेटली, तो इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर रहा है, बट होल्स सिलिकॉन के साथ में ये होल है, क्या वो यहाँ से यहाँ पे एक बॉन्ड यहाँ पे ब्रेक करके फिर ये होल यहाँ पे मूव करेगा, बॉन्ड्स के ब्रेक होने से होल मूव करता है, कैसे अपन ने कल के लेक्चर में सीखा था। तो होल्स जा रहे हैं राइट में, होल का करंट राइट में है और इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं लेफ्ट में, लेकिन क्या उनका भी करंट राइट में है बच्चों? इलेक्ट्रॉन लेफ्ट में जा रहे हैं बट क्या उनका भी करंट राइट में ही है? दोनों करंट्स को अपन ऐड करेंगे एंड एक फॉर्मूला लगाएंगे N E A V D, तो number of electrons, charge on the electron, area of cross section of the conductor and V E, and same thing for hole N H E A V H. तो बच्चों ये वी एच और वी ई क्या चीज़ है? They are the drift velocities of electron and hole, they will be the drift velocities of electron and hole. इस तरह से टोटल करंट अपन बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन की वजह से और होल की वजह से ऐड हो जाएगा, टोटल जो है वो ऐड हो जाएगा, ऐसे अपन बोल सकते हैं। आपको याद होगा कि कैसे हमने कुछ आइडियाज़ भी लिए थे कि how V E will always be greater और लेसर, वी ई और वी एच में कौन बड़ा होगा। ड्रिफ्ट स्पीड अगर हम कंपेयर करें इलेक्ट्रॉन की या होल की, तो किसका ड्रिफ्ट वैसे आसानी से हो जाता है, है ना। इलेक्ट्रॉन छोटा भी है, इलेक्ट्रॉन को मूव करने में बॉन्ड्स के ब्रेक होने की ज़रूरत भी नहीं है। इस होल को यहाँ से यहाँ आने के लिए ये बॉन्ड को, यहाँ वाले बॉन्ड को ब्रेक होना पड़ेगा, कोवेलेंट बॉन्ड को ब्रेक होना पड़ेगा। इलेक्ट्रॉन का स्पीड होल से ज़्यादा है। आपको पता ही है कि पी टाइप एन टाइप में कैसे एन ई एन एच होते हैं। तो इस तरह से भी टोटल करंट की वैल्यू आपको पूछ सकते हैं। एन ई एन एच की वैल्यू जैसे अपन ने पिछले क्वेश्चन में देखा वैसे दे सकते हैं। ई पता ही है आपको, E is the electronic charge. दोनों में ई की वैल्यू 1.6 point six into ten to power minus nineteen use करेंगे। ज़्यादा समझदारी के साथ इलेक्ट्रॉन के लिए माइनस लिख दिया, होल के लिए प्लस लिख दिया तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि आपको तो मॉड वैल्यू ऐड करनी है, मैग्नीट्यूड ऐड करना है। You know that current due to hole is like this, current due to electrons ऐसे जा रहे हैं लेफ्ट में, बट इलेक्ट्रॉन का करंट भी राइट में ऐड करना है इनको। और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन वगैरह भी हो सकता है, दे रखा है। सेम तरीका फॉर्मूला कंडक्टिविटी के लिए, कंडक्टिविटी होती है एन म्यू ई, है ना, तो एन ई म्यू ई और एन एच म्यू एच और ई कॉमन ले लिया आपने। कंडक्टिविटी के बारे में भी पूछे तो फॉर्मूला लिख जरूर लेना। Net conductivity because of the electrons and holes both. फिर वो भी बात है कि हमने मोबिलिटी पे भी डिस्कशन किया है। Mu is the mobility, electron और होल में किसका मोबिलिटी ज़्यादा है बेटा, एक बार बताना, मोबिलिटी में इलेक्ट्रॉन और होल में किसका ज़्यादा है? Electron is easy to move around, mobility मतलब वही होगा कि ability to move around, electron का ज़्यादा है। और मोबिलिटी किसी को नहीं याद है तो देखना ज़रूर, मोबिलिटी को हम डिफाइन करते थे कैसे, drift speed divided by electric field. आपको याद हो कि ड्रिफ्ट स्पीड का हमने एक फॉर्मूला डिराइव किया था, v equal to U plus A T से, यू की वैल्यू ज़ीरो ली थी। दो कोलिजन्स के बीच में average time between successive collision tau लिया था। हमने वी डी की एक फॉर्मूला निकाला था, E E tau by M. सब करंट इलेक्ट्रिसिटी का रिवीजन चल रहा है। तो एक जब आप वी डी को ई से डिवाइड कर दोगे तो आपका ये ई से इंडिपेंडेंट फॉर्मूला बनता है, जिससे मोबिलिटी का आइडिया आता है। मोबिलिटी किस पे डिपेंड कर रहा है देख रहे हैं अपन, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज और मास जो कि यूनिवर्सल कांस्टेंट है, और टाउ जो कि एवरेज रिलैक्सेशन टाइम है। एवरेज रिलैक्सेशन टाइम डिपेंड करेगा कौन सा मटेरियल है, कॉपर के लिए अलग, सिल्वर के लिए अलग, तो मटेरियल डिपेंडेंट हो जाता है म्यू का वैल्यू भी, म्यू भी है मटेरियल की विशेषता। इलेक्ट्रिक फील्ड को पिक्चर से बाहर ले लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड के बगैर मोबिलिटी सिर्फ मटेरियल पे अगर डिपेंड करती है तो वो कौन से मटेरियल की ज़्यादा, कॉपर की ऑब्वियसली ज़्यादा रहेगी, तो वो आपको आइडिया मिल जाता है। सेम चीज़ इलेक्ट्रॉन और होल की अगर अपन कंपेयर करें तो मास ऑफ या इफेक्टिव मास ऑफ होल ज़्यादा होता है, चार्ज सेम होता है बट मास ज़्यादा होता है, वो मोबिलिटी होल की कम हो जाती है, मास ज़्यादा होने पे मोबिलिटी कम हो जाती है। बट कौन से मास की अपन बात करते हैं यहाँ पे, इफेक्टिव मास। चलो ये तो चीज़ें ठीक है, थोड़ा बहुत आपको पहले से भी पता होगा तो रिवाइज हो गया होगा, नहीं पता है तो यार करंट इलेक्ट्रिसिटी का Junoon-e-JEE सेशन देख लेना या कोई भी और सेशन देख लेना। वन शॉट रिवीजन सेशंस हमने बहुत कर रखे। ये क्वेश्चन है देखना, जैसा कि आ सकता है, अगर यही सारी चीज़ों पे हम डिस्कशन करके एक एक क्वेश्चन भी कर लें तो बहुत अच्छा हो जाएगा, है ना। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, तीस सेकंड के अंदर आंसर दे दो, है ना, ना लेंदी नहीं है, तीस सेकंड के अंदर आप दे देंगे इसको। Ratio of concentration of electrons to that of hole, देखना जब भी रेशियो वाले क्वेश्चन जेई में आते हैं, जेई मेन में आते हैं ना, आपको इलेक्ट्रॉन और होल जिस रेशियो में दे रखे उसी में लिखने चाहिए। क्वेश्चन पढ़ते से ही इक्वेशन बन जानी चाहिए कि N E upon N H की वैल्यू सेवन बाय फाइव दे रखी है, ठीक है, and the ratio of current is I E upon I H, है ना, वही ऑर्डर में होगा। तो रेशियो में फिर दोनों पॉसिबिलिटी हो जाएगी, फोर बाय फाइव भी हो जाएगी, फाइव बाय फोर भी हो जाएगी, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि फोर बाय फाइव वाला है या फाइव बाय फोर वाला। अगर आप जल्दबाजी में ओरली करने की कोशिश कर रहे हो तो गलत कर सकते हो। अगर आप लिख के, है ना, एक्स्ट्रा दस सेकंड लगा के लिख के क्रॉस चेक करके कर रहे हो, आप सी आंसर कर दोगे, ठीक है। तो लिखना कैसे है, जैसे क्वेश्चन की लैंग्वेज में electron by hole, electron by hole seven by five and current भी इलेक्ट्रॉन बाय होल है ना, वही रेशियो कंटिन्यू होगा, जैसे क्वेश्चन में पहले दे रखा है वैसे ही कंटिन्यू होगा। जब हमें पता है कि करंट का फॉर्मूला होता है N E A V D, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की वी और इलेक्ट्रॉन की कॉन्सेंट्रेशन और होल की वी और होल की कॉन्सेंट्रेशन, और ई और ए तो दोनों के लिए सेम होगा ना, क्योंकि जिस भी कंडक्टर के थ्रू या सेमीकंडक्टर के थ्रू वो जा रहे हैं, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तो सेम होगा, right. N E by N H is seven by five, V E by V H हमें पूछा है, the question is asking ratio of drift velocities, किस ऑर्डर में पूछ रहा होगा वो, है ना। आप यू कांट बी लाइक कि हमें क्या पता कौन सा ऑर्डर, हमें क्या पता, जिस ऑर्डर में आपको क्वेश्चन में पहली लाइन में पूछा है ना कि इलेक्ट्रॉन बाय होल ही पूछ रहा है ना, और उसमें फिर आप देखेंगे दोनों पॉसिबिलिटी बन सकती है, सेवन सेवन कैंसिल होके फाइव बाई फोर भी और फोर बाई फाइव भी, बट आप सॉल्व करके लिखोगे तो आपको मिलेगा फाइव बाई फोर में दोनों दे रखे होते हैं। ये होता है कई बार JEE Main में, नहीं देखा आप लाइव पेपर डिस्कशंस देख ज़रूर लेना, लास्ट ईयर के नहीं देखें तो एक बार देखना ज़रूर जाके। रेशियो वाले क्वेश्चन में ये बड़ा होता है। आप समझ गए कैसा क्वेश्चन है, सिंपल है। अच्छा मुझे ये बताओ, ये पी टाइप है या एन टाइप है? ये पी टाइप रहा या एन टाइप रहा, बोलिए क्या है ये? अगर इलेक्ट्रॉन की संख्या होल से ज़्यादा हो रही है तो ये एन टाइप रहेगा, ठीक है, एन टाइप रहेगा, इलेक्ट्रॉन की संख्या होल से ज़्यादा है। ऑल्सो आपको यहाँ पे दिख रहा है कि इलेक्ट्रॉन का करंट होल से ज़्यादा है, है ना, या इलेक्ट्रॉन की ड्रिफ्ट स्पीड होल के कंपैरिजन में ज़्यादा है। ड्रिफ्ट स्पीड के मामले में, मोबिलिटी के मामले में इलेक्ट्रॉन होल से ज़्यादा रहेगा। ये कंसेप्ट हमने क्योंकि कल के लेक्चर में भी किए थे, आपको याद होगा ये वाला पेज कि holes are acting as a virtual positive charge, not just positive charge but virtual, क्योंकि वहाँ पे असल में कोई पॉजिटिव आयन है नहीं, इलेक्ट्रॉन की एब्सेंस है, बट मूव कर रहा है वो राइट में। तो एक तो बच्चों ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, समझ रहे हो, एक तो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना, और एक्चुअली कुछ इलेक्ट्रॉन बॉन्ड के माध्यम से राइट में लेफ्ट में जा रहे हैं ना। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जा रहा है तो अपन बोल रहे हैं होल यहाँ पे जा रहा है, ध्यान देना, ये इलेक्ट्रॉन जो कि बॉन्ड का पार्ट था पहले, वो जैसे यहाँ पे जा रहा है तो उसी चीज़ को अपन कह रहे हैं होल जा रहा है। तो असल में होल का जाना इलेक्ट्रॉन का ही जाना है, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। ये फ्री इलेक्ट्रॉन तो एकदम कहीं पे भी मूव कर सकते हैं ना, जैसे कि कंडक्टर में मूव करते हैं, लेकिन ये होल से होल के मोशन में भी तो इलेक्ट्रॉन ही मूव कर रहे हैं। ये होल राइट में जा रहा है, उसके लिए ये बॉन्ड को ब्रेक होके एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ शिफ्ट होना पड़ेगा। असल में होल्स की मोशन भी इलेक्ट्रॉन की ही वजह से हो रही है, है ना, बट यार वो थोड़ी दिक्कत वाली मोशन है क्योंकि बॉन्ड ब्रेक करने पड़ रहे हैं, बॉन्ड ब्रेक होने पड़ रहे हैं तो mobility of hole is less, bond break होने पड़ रहे हैं तो मास एक तरह से आ गया है, होल्स का मोशन स्लो हो गया तो उसका इफेक्टिव मास हम बोलेंगे मोर देन इलेक्ट्रॉन है, है ना, मोर देन इलेक्ट्रॉन है, इतना ही बोलेंगे, ये नहीं बोलेंगे कि कितना है, क्या अठारह सौ गुना ज़्यादा है, क्या वो प्रोटॉन की तरह बिहेव कर रहा है, no, we never say that, क्योंकि अपने को पता है कि ये असल में एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो मज़ा आया तो यार लाइक चाहिए मेरे को कि आपको ये तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं और ये भी इलेक्ट्रॉन के मोशन से हो रहे हैं। ये होल जो राइट में जा रहे हैं वो असल में यहाँ पे होल कैसे आएगा, जब यहाँ का बॉन्ड ब्रेक होकर इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएगा। यहाँ का होल कैसे आएगा, जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन ब्रेक होकर यहाँ होगा तो ये वाला होल राइट में चला गया। असल में होल की मोशन भी इलेक्ट्रॉन्स के मोशन से हो रही है, वो इलेक्ट्रॉन और फ्री इलेक्ट्रॉन अलग अलग है, ठीक है ना।
Holes are usually slower because energy, uh, valence energy band में होते हैं, ये भी अपने एनालॉजी दी थी। होल्स तो वैलेंस एनर्जी बैंड में रहते हैं, वीबी में रहते हैं, वो लोअर एनर्जी स्टेट में रहते हैं, और ड्रिफ्ट स्पीड भी इलेक्ट्रॉन की ग्रेटर होती है, होल्स की कम होती है। तो ये एक पेज आपको याद ही होगा, अपन ने किया था। Coming back to our table, remember tabular discussion कर रहे हैं अपन पी टाइप और एन टाइप का। तो N type semiconductor electrically neutral है क्या? ये बहुत बड़ा पॉइंट है। पॉइंट नंबर फोर को ध्यान से सुने। ये दोनों टाइप के सेमीकंडक्टर, चाहे वो पी टाइप है चाहे एन टाइप है, डेस्पाइट देयर नेम, बावजूद के उनके नाम क्या है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। क्या है? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। चाहे एन टाइप बात कर रहे हैं हम, चाहे पी टाइप की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल कैसे हो गया? हम तो सोच रहे थे पी टाइप पॉजिटिवली चार्ज होगा, हम तो सोच रहे थे एन टाइप नेगेटिवली चार्ज होगा। तो मुझे ध्यान देना यहाँ पे, डेस्पाइट देयर नेम्स, उनके नाम तो इस तरह से ही आए कि एक एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन है एन टाइप में, पेंटावेलेंट इम्प्योरिटी डालते हैं, फॉस्फोरस डाल दिया तो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आ गया, इस वजह से एन टाइप रहा। बट क्या आपने एक्चुअली सिस्टम में कोई चार्ज ऐड किया? क्या आपने अलग से एक इलेक्ट्रॉन निकाल के ऐड किया? नहीं, आपने ऐड किया पूरा का पूरा एटम ना, आपने ऐड किया इधर, ये एन टाइप है ना, ये पी टाइप है, ये आपने ऐड किया पूरा का पूरा एक एटम, एंटीमनी ऐड किया, जैसे फॉस्फोरस ऐड किया, तो वो क्या दे रहा है आपको, एक एक्स्ट्रा फ्री इलेक्ट्रॉन तो दे ही रहा है, बट हमें पता है कि यार ये जो एंटीमनी है इसके पास उतने ही प्रोटॉन्स भी हैं, जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उतने भी, उतने ही प्रोटॉन्स हैं। तो एक सिलिकॉन को निकाल के आपने पेंटावेलेंट को ऐड किया, तो that was a neutral atom. What you added to get this P type is a neutral atom. Addition of electrically neutral atom, है ना। तो कैसे चार्ज आ जाएगा उस पर? चार्ज थोड़ी आया है। वो जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, वो जो फ्री इलेक्ट्रॉन है, उसके साथ इसमें प्रोटॉन्स भी आए होंगे, है ना, तो बैलेंस इट आउट। तो नाम ऐसे दिया जाता है कि एन टाइप है, लेकिन फैक्ट क्या है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। कभी भी किसी भी, है ना, लाइक अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन पे आ सकता है ये, न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं पूछे, क्वालिटेटिव क्वेश्चन पूछे आपको यार ये बोरॉन को ऐड कर दिया आपने, एक होल मिल रहा है, मतलब ये पी टाइप है, तो क्या पी टाइप पॉजिटिवली चार्ज है? किसने कहा? होल की प्रेजेंस होना यानी कि यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन ही होना, यानी कि बोरॉन के पास फिर एक प्रोटॉन भी तो कम होगा, समझ रहे हो आप? बोरॉन को आपने ऐड किया, boron in itself was a electrically neutral atom. जब आपने इंप्योरिटी ऐड करी तो जितना प्रोटॉन ऐड किया उतना ही, जितना इलेक्ट्रॉन ऐड किया उतना ही प्रोटॉन भी ऐड किया। Whatever impurity you are adding that is electrically neutral. Hence overall intrinsic या extrinsic semiconductors both types are electrically neutral. ये फैक्ट दिमाग में बैठा सबके।
नाम ऐसे दिए जाते हैं कि ऐसा लगता है पॉजिटिवली चार्ज होगा negatively, but what is the myth big myth buster, है ना, this is a myth buster, the big myth buster. हमने, हमने टाइम टू टाइम बहुत सारे मिथ बस्टर किए, याद है गॉसेस लॉ में किया है, एक एनएलएम में फ्रिक्शन में भी हम करते हैं, जिसने नहीं देखा है तो देखना ज़रूर अपने फ्रिक्शन का one shot revision N U R L dot com slash Jayant one six one पे जाके फ्रिक्शन का हमने वन शॉट किया। उसमें फ्रिक्शन के बारे में भी बहुत सारे मिथ पाल रखे हैं बच्चों ने, उनको एक एक करके ब्रेक किया अपन ने। तो मिथ बस्टर के एन टाइप भी न्यूट्रल है, पी टाइप भी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, नो नेट नेगेटिव या पॉजिटिव चार्ज होता है इन पे। क्यों? क्योंकि जो भी इम्प्योरिटी आप ऐड कर रहे हो वो पूरा का पूरा एटम न्यूट्रली तो ऐड किया आपने, क्या आपने यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज ऐड किया, प्रोटॉन ऐड किया क्या पी टाइप बनाने के लिए? नहीं। होल वहाँ पे कैसे आ रहा है? क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन कम पड़ गया, तीन इलेक्ट्रॉन थे तो उसके हिसाब से प्रोटॉन्स भी यहाँ पे थे बोरॉन के पास, यहाँ पे एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है तो एक्स्ट्रा प्रोटॉन भी रहा होगा ना, मतलब your impurity was electrically neutral, then how come whole thing becomes charged is also electrically neutral. That is one fact you should definitely keep in mind, that one day when a question like this, Lallu question like this comes, because you have studied this fact, लोगों ने ये पढ़ाई करी है, ऐसे बालक जिन्होंने लाइफ में पढ़ाई नहीं करी है वो ट्रैप हो जाएंगे। क्या बोलेंगे? एन टाइप नेगेटिवली चार्ज्ड है, उनको मिलेगा अपने शानेगिरी के लिए ना, अपने डेढ़ शानेपने के लिए उनको मिलेगा माइनस वन और तुम्हें मिलेगा प्लस फोर, ना, क्योंकि तुम पढ़े लेक्चर में लाइव आके बैठ के पढ़े कि यस हमने ये चीज़ पढ़ी है तो हमें पूरा विश्वास है कि न्यूट्रल होता है। ये ट्रैप क्वेश्चन है, ये ट्रिक क्वेश्चन है, और वो बच्चे ऐसा मार के खुश हो जाएंगे कि यस हमने भी मचा दिया है लाइफ। नहीं भाई, ये एक और क्वेश्चन बनता है जो कि देखो एक और सोचने वाला क्वेश्चन है, इनको मैं क्वालिटेटिव क्वेश्चन बोलता हूँ। एक तो न्यूमेरिकल निकालने होते हैं, रेशियो वगैरह का ध्यान रखो। एक होते हैं यार ऐसे क्वेश्चन, और ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा गलत होते हैं, ऐसे क्वेश्चन ज़्यादा गलती करने के संभावना देते हैं, तो ध्यान से करें ऐसे क्वेश्चंस को हमेशा। क्या लगता है इसका आंसर आपका क्या आएगा बच्चा? ए बी सी डी एक बार आंसर लिख ज़रूर दें ताकि हम वेरीफाई कर सकें। ये बात हो रही है एन टाइप सेमीकंडक्टर को जब आपने हीट किया तब क्या होगा।
एन टाइप सेमीकंडक्टर है माने इलेक्ट्रॉन्स की संख्या होल से कई गुना ज़्यादा होगी, ठीक है, N E much much greater than N H. और क्या हीट करने पे कोई एक पर्टिकुलर इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी? ए है गलत। या फिर उल्टा होगा, होल्स इंक्रीज करेगा, इलेक्ट्रॉन्स डिक्रीज, बी गलत। तो सही आंसर इस क्वेश्चन का डी है। देखना कैसे अगेन एक ट्रिक क्वेश्चन हो जाता है। कई बार आप सोचते हो कि एन टाइप है तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है और वो भी बढ़ेगा, बट क्या ये कम हो जाएगा? नहीं बच्चों, हीट करने पे तो दोनों ही बढ़ेंगे, क्योंकि हीट करने से बॉन्ड्स ब्रेक होंगे, बॉन्ड्स की ब्रेकिंग से दोनों बढ़ते हैं ना, एन ई और एन एच दोनों बढ़ते हैं, ठीक है। बट ये रिलेशन भी मेंटेन रहेगा, है ना, ये रिलेशन भी मेंटेन रहेगा क्योंकि जो भी बॉन्ड ब्रेक होगा इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स बनाएगा और वो ऐड हो जाएगा, मतलब total overall number of charge carriers तो बढ़ जाएंगे, ये भी मेंटेन रहेगा और number of both will increase. ठीक है, बात समझ में आई? आपको हर टाइप के क्वेश्चन के लिए अवेयर रहना पड़ेगा, लॉजिकली सोचना पड़ेगा। क्या इसमें कुछ भी रटने जैसा है? क्या ये आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं सर? कितना थ्योरी है सेमीकंडक्टर्स, बट पांच लेसन की थ्योरी तुम्हें एटलीस्ट दो क्वेश्चन अगर करवा रही है पच्चीस में से, वर्थ it है ना। लकी रहे तो तीन क्वेश्चन आ जाएंगे और लकी रहे तो चार भी आए हुए हैं एक पेपर में। ये आपने पढ़ा, ये आपने समझा। देखो और भी पॉइंट्स है, एक मिथ बस्टर पॉइंट अपन ने फोर डिस्कस किया था। Fifth point, N type semiconductor में impurity is called donor impurity. ये बात आपको जस्ट थोड़ी देर पहले बताई। एन टाइप में पेंटावेलेंट में एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन दे रहा है ना, देखो ये कौन सा इलेक्ट्रॉन है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन है ना, मतलब वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐसा नहीं है कि वो आ, बिना हिसाब किताब के दे रहा है, वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन क्योंकि उसके पास एक्स्ट्रा प्रोटॉन्स भी हैं तो वो इस वजह से दे रहा है। We know this fact. And P type में एक्सेप्टर इम्प्योरिटी कहते हैं इसको, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक होल बन जाता है जो कि एक्सेप्ट कर सकता है अपने अंदर एक इलेक्ट्रॉन। तो ये आपने पढ़ा ही है। तो देखना सिक्स्थ पॉइंट जो कि ये बता रहा है कि डोनर एनर्जी लेवल कहाँ पे होता है ना। अगेन इस पे एक क्वालिटेटिव क्वेश्चन बन सकता है अच्छा किसी भी दिन, यार ये डोनर एनर्जी लेवल क्या होता है। तो डोनर का काम है डोनेट करना इलेक्ट्रॉन, और वो इलेक्ट्रॉन कंडक्शन में हेल्प कर पाए, इस हिसाब से ही उस डोनर को अपन ने लगाया ना। आपको खून देने जाना है, खून की ज़रूरत है तो डोनर, ब्लड डोनर आते हैं, और वो ब्लड डोनर कहाँ जाएगा? हॉस्पिटल जाएगा ताकि खून दे सके। वो कहीं पे मार्केट में घूमता रहेगा तो कोई पॉइंट नहीं है। तो इसको भी हॉस्पिटल के पास रहना है, मतलब कंडक्शन बैंड के पास में रहना है, ताकि ये अपने एनर्जी लेवल से इलेक्ट्रॉन्स इजीली कंडक्शन बैंड में कंडक्शन के लिए दे पाए। लॉजिक है यहाँ पे भी, क्या लॉजिक है कि donor energy level lies just below Just below what? Just below the conduction band. Conduction band CB के जस्ट नीचे रहेगा, तो ये डोनर एनर्जी का जो भी एनर्जी लेवल है ना, ये जो भी है, मतलब this is definitely a pentavalent impurity, तो यहाँ से यहाँ पे ये इजीली इलेक्ट्रॉन को दे पाएगा, ठीक है, यहाँ से यहाँ पे ये इजीली इलेक्ट्रॉन को दे पाएगा। और वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन नहीं भी आ पाए तो कोई दिक्कत नहीं, ये बोल रहा है कि मैं डोनेट करने के लिए रेडी हूँ। और इसी का उल्टा क्या हो जाएगा, एक्सेप्टर एनर्जी लेवल। देखना एक्सेप्टर का एनर्जी लेवल कहाँ पे होना चाहिए, जस्ट अबव वैलेंस बैंड, क्योंकि यहाँ पे होल्स हैं बच्चों, क्योंकि इसके पास क्या है, एक्सेप्टर है, मतलब होल्स हैं, और ये वैलेंस बैंड के इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके यहाँ पे होल्स बनाएगा, so that those holes can help in conduction, है ना। अल्टीमेटली एम क्या है कि कंडक्शन बढ़ाना है, चाहे वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में देके हेल्प इन कंडक्शन कर रहे हैं आप, या फिर एक्सेप्टर एनर्जी लेवल को जस्ट वैलेंस बॉन्ड के ऊपर बना रहे हैं। वैलेंस बैंड के ऊपर क्यों बना रहे हैं? Just above the valence band होने से इसके इलेक्ट्रॉन यहाँ पे चढ़ जाएंगे और यहाँ पे एक होल बन जाएगा, that hole will eventually help you in conduction, ठीक है। तो ये भी एक अंडरस्टैंडिंग लेनी है, कौन सा पी टाइप है कौन सा एन टाइप है, उसके बेसिस पे कहाँ पे लेवल होगा इम्प्योरिटी का, इम्प्योरिटी का नाम क्या देंगे, डोनर कौन सा, एक्सेप्टर कौन सा, ये दिमाग में लॉजिक के हिसाब से फिट होगा तो रटना कतई नहीं पड़ेगा। अच्छा, लॉजिकली तो समझ में आ गया, याद कैसे रहे तो ये डायग्राम अभी बनाना है, डायग्राम बना लोगे तो आपको दिमाग में बैठा रहेगा, ठीक है यार। कंडक्शन बैंड वैलेंस बैंड में अपने को मेक श्योर करना है कि वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में पहुंच जाए, तो इसका मतलब एन टाइप का जो लेवल रहेगा इम्प्योरिटी का, डोनर कहते हैं उसको, वो इससे जस्ट नीचे होना चाहिए। चलो लॉजिक हुआ। फिर अपने को पता है कि पी टाइप में होल वाली चीज़ कंडक्शन में ज़्यादा हेल्प करती है, number of hole is the majority charge carrier. तो होल कैसे जनरेट कर सकते हैं, जब एक्सेप्टर को वैलेंस के जस्ट ऊपर रखें, एक्सेप्टर को वैलेंस के जस्ट ऊपर रखेंगे तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन इजीली चढ़ जाएंगे और इधर न्यूट्रलाइज हो गया है होल, लेकिन यहाँ पे होल बन गया ना, होल्स को बढ़ा रहा है ये, एक्सेप्ट करके इलेक्ट्रॉन को होल्स की संख्या बढ़ा रहा है। ये लॉजिक आपको दिमाग में रखना है। बात समझ में आई? रटने का कुछ है, एक एक बार डायग्राम बना ले दोनों के। क्या बहुत सुंदर डायग्राम बनाए हमने, एक को लाल पेन से, एक को हरे पेन से, एक को नीले से, एक को ब्लैक से भी फिर चमकाया है। एक ही पेन यूज़ करो बच्चों, इंक भी बचेगी, समय भी बचेगा, समय ज़्यादा कीमती है वैसे, ऐसा नहीं। नहीं भाई, ये आ गए हम एक क्वेश्चन नंबर सेवन पे, सिक्स या सेवन है आई थिंक। क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं, फटाफट आंसर करो, जल्दी आंसर करो।
हाँ हाँ, Anupam sir is not taking a class today because he has been blessed with a beautiful baby girl. So all of you out there, make sure आप उनको इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे एक बार विश कर दें ना अपने Anupam Gupta sir has been blessed with a daughter. ठीक है, बच्चा कमेंट में पूछ रहा था तो आज शायद इसी वजह से उनका लेक्चर नहीं, इसलिए मैं उनके स्लॉट में पढ़ा भी रहा हूँ। थैंक यू, कॉन्ग्रेट्स, आप मुझे भी बोल दे तो चलेगा। <laughs> राइट, बी बोल रहे हैं ज़्यादातर जनता, B is correct, very very much right, amazing, B is correct. देखना which of the following energy band diagram N type का होगा। तो देखो आपको ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे ना, आप समझ रहे हो सर, थ्योरी तो समझ में आती है, सवाल में पता नहीं क्या हो जाता है। बेटा आपको सवाल में क्योंकि थ्योरी नहीं दिखती है बैकग्राउंड, आपको एन टाइप लॉजिक सोचना पड़ता है। एन टाइप में क्या होगा, एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन, चाहे वो इलेक्ट्रॉन अपने को कहाँ चाहिए, कंडक्शन बैंड में, वो इलेक्ट्रॉन हमें मिल जाए कंडक्शन बैंड में तो डोनर का एनर्जी लेवल जस्ट इसके नीचे होना चाहिए ताकि इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँच पाए। वो डोनर है, ये एन टाइप का नाम क्या है, डोनर। ठीक है बच्चों, वो आपको जस्ट नीचे मिलना चाहिए, बी आंसर हो गया। उसी का उल्टा होता तो एक्सेप्टर का लेवल होता है ये सी वाला। और वन इलेक्ट्रोवोल्ट का एनर्जी बैंड गैप है, इसका क्या मतलब है बेटा कि ये सेमीकंडक्टर्स हैं, सारे डायग्राम किसके, सेमीकंडक्टर्स के हैं। वन वोल्ट जैसे पॉइंट सेवन वोल्ट होता है जर्मेनियम का, वन पॉइंट वन होता है सिलिकॉन का, ये वैल्यू भी याद रखें। एनर्जी बैंड गैप आपको दो सिलिकॉन के जर्मेनियम के याद होने चाहिए, सिलिकॉन का है वन पॉइंट वन, जर्मेनियम का पॉइंट सेवन। ओके, ये एक और क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान से पढ़ के आंसर। ठीक है, और बताएं, क्वेश्चन समझ में आ रहा है बच्चों? अब देखना ये क्वेश्चन है जो कि आउट ऑफ द ब्लू ऐसे ही आ गया था दो हज़ार पाँच में। ये वो क्वेश्चन है जो कि मैंने भी लाइव दिया था दो हज़ार पाँच में ही, मैंने जेई और ए आई ट्रिपल ई दोनों दिया था, एज अ क्लास ट्वेल्थ में था मैं उस समय एंड में।
तो मुझे तो पता ही नहीं था, क्योंकि हमने तो पढ़ा ही नहीं था सेमीकंडक्टर उतना डिटेल में, क्योंकि jee advanced का टॉपिक नहीं है, आज भी नहीं है थैंकफुली, अभी भी हो सकता है। अगर E M wave JEE advance में आ गया तो ये भी आ सकता है आगे वाले सालों में, बट 22 वालों के लिए और 23 वालों के लिए तो नहीं है। ये क्वेश्चन कैसे करें, क्या कोई लॉजिक है? बैंड गैप भी नहीं पता, सेमीकंडक्टर तो पढ़ा ही नहीं जीवन में, बट क्या कोई लॉजिक है बिटवीन वेवलेंथ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का वेवलेंथ एंड इलेक्ट्रोवोल्ट यानी कि एनर्जी बैंड गैप। तो यहाँ पे लॉजिक यही लगेगा, आपको भी समझ में आ ही गया होगा कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जो कि वैलेंस बैंड में है, कंडक्शन बैंड में जाके हेल्प कैसे कर सकता है कंडक्शन में, जब ये फोटॉन इतनी एनर्जी का हो, एटलीस्ट फोटॉन का एनर्जी एटलीस्ट इतना हो कि ये एक्साइट होके यहाँ पहुँच जाए ना, ये जो energy band gap delta E G है ये इसके कारण फिल हो जाए। इक्वेशन क्या होगी, delta E G must be H C by lambda, है ना। ध्यान देना, जिन्होंने डी आंसर लिख दिया उन्होंने यही लगाया होगा, despite not even knowing semiconductors क्या होता है। ये क्वेश्चन आप कर सकते हो। कैसे, जो भी जो भी फोटोन आ रहा है वो इलेक्ट्रॉन ने एक्सेप्ट करके बैंड गैप को लांघ गया, बैंड गैप को वो, तो जैसे अपन ने देखा है कि बोहर मॉडल में हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन एक लेवल से दूसरे लेवल पे फोटोन की वजह से एक्साइट भी हो जाता है और डी एक्साइटेशन के टाइम पे एमिट भी करता है। तो दिस इज अनदर थिंग, जब कंडक्टिविटी इंक्रीज करने के लिए आप लाइट डाल रहे हो, और स्पेशल पर्पस डायोड्स में यही होता है ना, light emitting diode and light absorb करके वर्क करने वाले सोलर सेल्स की भी अपन बात करेंगे, वो नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे। बट ये एक्साइटेशन हो रहा है और इसमें लैम्डा कितना आ गया बच्चा, ये लैम्डा तो दिया है, डेल्टा ई जी कितना आ गया 1240, याद है units of H C 1240 nanometre electrovolt में है ना, ये चीज़ें याद है। और लैम्डा की वैल्यू 2480 है, नैनोमीटर नैनोमीटर कैंसिल हो जाता है और ये आंसर आ जाता है। ठीक है बच्चा, तो आप समझ रहे हो कुछ क्वेश्चंस तो बिल्कुल ही बिना नॉलेज के भी आप कर सकते हो और ये उनमें से एक रहा। इस तरह के कुछ और क्वेश्चन मैं होमवर्क में दूंगा, very much something which can get asked in your JEE Main. तो बच्चों आते हैं लेक्चर के सेकेंड पार्ट पे, लेकिन के सेकेंड हाफ में हम लोग P N N type semiconductors को मिला दें तो हमें मिलता है p n junction diode, जो कि आज के चैप्टर की मेन मुख्य बात है। p n junction diode पढ़ रहे हैं हम लोग। क्या है p n junction diode? क्या आपने पी टाइप पढ़ा, एन टाइप पढ़ा, दोनों को मिला दें अगर तो क्या एक जंक्शन बन जाएगा? जंक्शन मतलब दोनों का यहाँ पे मिलन हो रहा है, तो वो जंक्शन का बिहेवियर क्या होता है, वो डायोड बन जाता है एक्चुअली एक, जो कि एक ही डायरेक्शन में करंट कंडक्ट करता है, रिवर्स में नहीं करता है। ये बायसिंग वगैरह भी अपने को अल्टीमेटली समझाएगा। तो बहुत ध्यान से एक हेडिंग बनाए p n junction diode या जस्ट p n junction, जिसमें आप पी टाइप सेमीकंडक्टर यानी कि वो सेमीकंडक्टर जिसमें एक्सेप्टर इंप्योरिटी है एंड एन टाइप सेमीकंडक्टर जिसमें डोनर इंप्योरिटी है, उनको मिला के एक जंक्शन बना रहे हैं। जंक्शन बना रहे हैं, बीच में देख रहे हैं आप, दोनों को मिलाएंगे तो P type semiconductor suitably joined with N type semiconductor results into something called a PN junction भी बोल सकते हैं या p n junction diode बन जाता है। ये एक डायोड भी क्या होता है उस पर अपन डिस्कशन करेंगे। बच्चों डायोड क्या होता है, देखो यार इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में इस तरह का एक नया एलिमेंट अब हम देखेंगे। हमने क्लास ट्वेल्थ में बहुत सारे एलिमेंट्स देखे, हमने चालू किया कैपेसिटर से, फिर आया रेजिस्टर, उसके बाद इंडक्टर भी मैग्नेटिज्म में पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे डायोड्स, है ना। डायोड्स क्या होते हैं देखना, उनका एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है एनोड, नेगेटिव टर्मिनल होता है कैथोड, और एक एरो की डायरेक्शन में ही वो इलेक्ट्रिकल करंट को कंडक्ट कर पाते हैं, माने P से N के डायरेक्शन में ही करंट बह पाएगा, उल्टा नहीं बह पाएगा। तो अब PN junction diode will work as a valve. मैंने लेक्चर वन में एक वॉल्व की बात करी कि अगर ऐसा हो जाए, वॉल्व है ना, अगर ऐसा हो जाए कि एक इलेक्ट्रॉन एक ही डायरेक्शन में मूव कर सकता है, दूसरे में नहीं मूव कर सकता, उनके अरेंजमेंट्स को बना के हमने कैथोड रे ट्यूब्स को, वैक्यूम ट्यूब्स को की जगह पे हमने डायोड्स लगा के एक लॉजिक बना सकते हैं ना। कंडक्ट कर रहा है मतलब इलेक्ट्रॉन जहाँ पे मूव कर रहा है मतलब वन हो गया, सिग्नल हो गया, जहाँ पे नहीं कंडक्ट कर रहा है वो ज़ीरो हो गया। तो ये बाइनरी लैंग्वेज आपकी बन गई जिससे लॉजिक बनाया जाता है, जिसी से सारी कंप्यूटेशंस होती हैं, चाहे वो सिंपल सी सर्किट हो या कॉम्प्लिकेटेड सुपर कंप्यूटर। तो यार ये डायोड उसकी जान है ना, वो आ, कोई भी सर्किट हो, इलेक्ट्रिकल सर्किट हो, सर्किट में आप p n junction diode को ऐसा बताएंगे और इसको डिटेल में ऑब्वियसली अपन पढ़ेंगे। पहले ये देखेंगे कैसे बनता है ना, p n junction diode कैसे बनता है वो पढ़ेंगे। और जहाँ तक सिंबल का सवाल है, इसमें एक एरो दिख रहा है आपको, पी से एन के डायरेक्शन में एरो दिख रहा है, एरो हेड की डायरेक्शन पी से एन में है, है ना। क्या बता रही है कि डायरेक्शन ऑफ द एरो बता रहा है कि किस डायरेक्शन में कन्वेंशनल करंट रहेगा, करंट किस डायरेक्शन में बहेगा। कन्वेंशनल करंट क्यों बोलते हैं बच्चों? क्योंकि करंट की डायरेक्शन अपने को तो पता है, प्लस से माइनस, पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल, तो ये हमने मान लिया है। कन्वेंशन का मतलब क्या होता है, मान्यता ले ली है ना। साइन कन्वेंशन ऑप्टिक्स में याद है कि नहीं? तो साइन कन्वेंशन में अपन क्या बोल रहे हैं, ऐसा अपन ने मान लिया है ना, मतलब और भी कन्वेंशन हो सकते हैं दुनिया में।
है ना, कैसे जाके कैसे प्रे करना है, कैसे खाना है, है ना, रोटी खाना है या ब्रेड खाना है, ऐसे मान्यताएं हैं अलग अलग जगह पे। तो no, nothing is wrong, nothing is right, all of them are similar. But आपने ये कन्वेंशनल करंट को ले लिया डायरेक्शन पॉजिटिव से नेगेटिव, जबकि असल में होता है इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन नेगेटिव से पॉजिटिव। तो हमने मान लिया जो मान लिया उसके साथ कंटिन्यू कर रहे हैं, और ये भी उसी डायरेक्शन में पॉजिटिव से नेगेटिव है ना, anode is positive, cathode is negative. इसकी डायरेक्शन करंट के डायरेक्शन में एरो की होगी, एंड पी साइड का एनोड है, एन साइड का कैथोड है, ये ऑब्वियस है। तो मैं कह रहा हूँ इस पर तो बहुत सारे क्वेश्चन अपन करेंगे भी, बड़े सिंपल भी होते हैं, will have one entire lecture for that. But can we actually do P N junction diode बनता कैसे है? तो देखना सबसे पहली चीज़ बच्चों क्या होती है, क्योंकि दोनों साइड में अलग अलग कॉन्सेंट्रेशन है इलेक्ट्रॉन्स की और होल्स की। अब देखना, ध्यान देना, पी टाइप पॉजिटिवली चार्ज नहीं है, पी टाइप इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, लेकिन पी टाइप में होल्स की संख्या अधिक है, है ना। तो ये डायग्राम वैसे टेक्निकली इनकरेक्ट है, पहले ही बता रहा हूँ। ये प्लस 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 जिसमें भी लिखा हुआ है वो गलत डायग्राम है। असल में यहाँ पे सिर्फ होल्स बने होने चाहिए, है ना। असल में यहाँ पे प्रॉपर डायग्राम आप बनाएंगे, है ना बच्चों। देखना दो डायग्राम आप बनाएंगे, आप अपने नए पेज पे पी एन जंक्शन लिखा, हेडिंग बनाया, आप इस साइड से पी, इस साइड से एन, पी साइड और एन साइड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ये बताने के लिए आप प्लस और माइनस का उपयोग ना करें, रादर क्या करें, होल्स और इलेक्ट्रॉन्स बना दें, ना। इलेक्ट्रॉन्स को आप लोग डॉट से बनाएं और होल्स को गोले से बनाएं, ना। मैं एक कलर भी यूज़ कर रहा हूँ ताकि आपको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखो it is okay for me to sometimes use the colour, है ना। जैसे बीच में किसी ने तो सोचा है, मुझे ऐसी वाइब्स आ रही, फीलिंग आ रही है, सर आप तो दस तरह के कलर यूज़ करते हैं, फिर हमें बोल रहे हो कि एक ही कलर से लिखो। यार दैट इज़ बिकॉज मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना चीज़ों को, तो मेरा थोड़ा नीट एंड क्लीन होना भी चाहिए कंटेंट। आप लोग तो समझ रहे हो और प्रोसेस कर रहे हो, आप लोग है ना उन चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो। ध्यान दो, मैं एक दो, दो कलर यूज़ कर रहा हूँ, इनको मिला दे तो क्या होगा। अब क्योंकि दोनों साइड में इलेक्ट्रॉन और होल की संख्या में अंतर है, कॉन्सेंट्रेशन में अंतर है, कॉन्सेंट्रेशन मतलब पर यूनिट वॉल्यूम है ना, concentration of charge carriers difference है, तो क्या होने वाला है यहाँ पे, डिफ्यूजन एक प्रोसेस होने वाला है। याद है कैसे थर्मोडायनेमिक्स में हम गैसेस डिफ्यूज होती हैं, रेट ऑफ डिफ्यूजन वगैरह लॉ भी निकालते हैं उसका। ऐसा क्यों होता है? आप दो चेम्बर्स गैस के हैं, उनके उनको पास में लाते हैं, बीच का सेपरेटर हटा देते हैं, गैसेस डिफ्यूज हो जाती है क्योंकि कंसंट्रेशन अलग अलग है ना। लेफ्ट साइड की गैस राइट में भी दिखेगी, राइट की लेफ्ट में भी दिखेगी। तो एग्जैक्टली वही चीज़ यहाँ पे मिलाने पे, जंक्शन बनाने पे होगा बच्चों। ध्यान देना कि यहाँ पे कुछ होल्स इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ऑक्यूपाई हो जाएंगे, है ना। जो एन टाइप में कुछ इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा थे तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन, सारे नहीं ना, कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर से इधर आ जाएंगे और इनमें फिट हो जाएंगे। ध्यान दे रहे हो? तो यहाँ पे फिट हो जाएंगे, तो ये इलेक्ट्रॉन्स ये होल्स में फिट हो गए। और यहाँ पे क्या होल्स बन जाएंगे बच्चों? बच्चों यहाँ पे क्या बनेगा? इनफैक्ट इन पॉइंट्स पे बनेगा क्या? ये इधर आ गए तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज बनेगा। अब ये पॉजिटिव चार्ज है और इस तरफ होल है। आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से बताना है यार, इस तरफ इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई, इस तरफ इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई, इस तरफ इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी हो गई। इलेक्ट्रॉन अगर एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में आता है, इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी होगी। और यहाँ पे क्या हो गया? पॉजिटिव चार्ज, है ना। यहाँ पे एन साइड में क्या हो गया? पॉजिटिव चार्ज, और इस साइड में हो गया negative charge. I will, I will, uh, take you to the diagram on the next page, but before that you know that diffusion will happen, है ना। तो ये डिफ्यूजन कुछ हद तक होके रुक भी जाएगा। अच्छा, ये हमेशा क्यों नहीं हो रहा है? मतलब सारे क्यों नहीं डिफ्यूज हो जा रहे? <laughs> सारे डिफ्यूज हो जाते तो हमें क्या फ़ायदा है, है ना। मेनली तो प्रैक्टिकली यूजफुल नहीं होगा अगर इनको मिलाते से ही सब कुछ अगर डिफ्यूज हो गया तो फ़ायदा नहीं होगा ना। इसको मेहनत से बनाया है, इसको इतना मेहनत से बनाया, उसके बाद डिफ्यूज सारा नहीं होगा, एक लिमिट तक होगा, एक विड्थ तक होगा, वो डिप्लीशन रीजन है, है ना। जिस रीजन तक ये कंसंट्रेशन में डिफ्यूजन होगा उसको अपन डिप्लीशन रीजन भी बोलेंगे, है ना। तो फिलहाल के लिए आपने सिर्फ एक डायग्राम बनाना है, बाकी चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कैसे। ये, ये वाला डिप्लीशन रीजन है ना, तो यहाँ पे बन गया, ये डिप्लीशन रीजन है। बच्चों ध्यान दो, आपका डायग्राम ऐसा दिखना चाहिए जैसे मैंने पिछले पेज पे बनाया, अलग अलग मिला दिया, ठीक है। अलग अलग में क्या दोनों पी और एन टाइप इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल थे बेटा? क्या ये साइड और ये साइड इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है? क्या पी टाइप सेमीकंडक्टर और N type semiconductor electrically neutral होता है? यस। अभी इधर क्या हो गया देखना, ध्यान देना, जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन इधर से लीव किया और इस होल में आया, ये इलेक्ट्रॉन लीव करके इस होल में आया, इलेक्ट्रॉन लीव करके होल में आया, डेफिनेटली वो इलेक्ट्रॉन एक नेगेटिव चार्ज बना रहा है यहाँ पे। तो कैन आई सी इस रीजन में एक नेगेटिव चार्ज आ गया, फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं आया, नेगेटिव चार्ज आ गया है क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स होल्स के अंदर आके बैठ गए हैं, ना। आप ये जो डायग्राम देख रहे हो इसमें यहाँ माइनस लिखना एप्ट है ना, क्योंकि ये रीजन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं है अब, है ना। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल तो पहले था, पहले ये पूरा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था, ध्यान दो, आप बनाओ मत कुछ भी, ये पूरा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था पहले, लेकिन अभी इधर से इलेक्ट्रॉन इसमें आ गए हैं तो क्या ये नेगेटिवली चार्ज नहीं हो जाएगा? न्यूट्रल चीज में इलेक्ट्रॉन ऐड कर रहे हो आप, तो बच्चा ये रीजन है नेगेटिवली चार्ज्ड और क्योंकि इलेक्ट्रॉन इधर से चले गए, इलेक्ट्रॉन पलायन कर गए, इलेक्ट्रॉन कहीं से अगर चला जाता है तो वो डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्रिएट करता है, पॉजिटिव चार्ज क्रिएट कर देता है। ये सारे प्लस बनाने हैं आपको, और इस तरफ प्लस इस तरफ माइनस का उपयोग ना करें, ताकि समझ में आए कि बाकी सारे इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रीजन है except for the depletion region. इसको आप डिप्लीशन रीजन बोलोगे, नाम भी लिख लो नीचे, डिप्लीशन रीजन। बात समझ में आई आपको? ये की भी दे रखा है कि these are the positive ions from the removed electron. जो इलेक्ट्रॉन पलायन कर गए उनका पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे रह गया, क्योंकि एक्स्ट्रा प्रोटॉन वाले एटम्स है ये। ये एटम्स के पास equal number of protons electrons था, क्योंकि एन टाइप इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल था। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन चले गए तो ये वाले पॉजिटिवली चार्ज आयंस हो गए हैं, पॉजिटिव आयन हो गया है, ठीक है, राइट टर्मिनोलॉजी के पॉजिटिव आयन हो गया है। ये माइनस वाले कौन से हैं? ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन वाले नेगेटिव आयन हैं, है ना। ये भी एटम न्यूट्रल थे पहले, बट अभी इलेक्ट्रॉन इनके पास आके बैठ गया है तो ये नेगेटिव हो गए, फील्ड होल की वजह से नेगेटिव हो गए बेटा। और ये पूरा रीजन क्या है? इलेक्ट्रिकली चार्ज्ड है। तो चार्ज कैसा है उसका भी एक ग्राफ बनाएंगे अपन, और आप ये डायग्राम बना ले मीनवाइल। नीचे ये चार्ज रीजन है, डिप्लीशन रीजन है ना। Depletion region is definitely electrically charged, इस चीज को लिख दें, ठीक है। और आप देख रहे हैं कैसे इलेक्ट्रॉन और होल वाला रीजन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है ना, दिस इज न्यूट्रल ना, इलेक्ट्रॉन और होल हैं तो भी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ठीक है। तो ये हुआ, ये आपने जंक्शन बनाया तो डिप्लीशन रीजन बन गया है ना। डिप्लीशन रीजन इस तरह से बना है अपन ने देखा, जे, जो एक चार्ज्ड रीजन बन गया डिप्लीशन रीजन है। And holes in the P region are occupied with electrons, N region is left with deficiency of electrons, यानी कि पॉजिटिव आयंस कैसे बन रहे हैं वो यहाँ पे लिखा है, मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया तुम्हें। और इलेक्ट्रॉन से ऑक्यूपाई हो गए तो वो नेगेटिव आयन बन गए, ये भी मैंने आपको लिख दिया है। वो कैसे नेगेटिव आयन बन गए ये भी लिख दिया है। पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन यहाँ पे बन रहे हैं, बाकी न्यूट्रल, ये बात समझ में आ गई। And region on the either side of the junction which has become depleted. अब देखना नाम इसका डिप्लीशन रीजन क्यों है, ये भी आपको समझना चाहिए कि डिप्लीशन का मतलब होता है बिना इलेक्ट्रॉन के ना, डिप्लीटेड हो गए हैं। ध्यान देना, region on either side of the junction है ना, जंक्शन के जस्ट आसपास का हिस्सा, जंक्शन के जस्ट आसपास का हिस्सा has become depleted of free free charge carriers. यहाँ पे पहले फ्री होल्स थे, है ना, मतलब होल्स थे कंडक्शन के लिए अवेलेबल, फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे कंडक्शन के लिए अवेलेबल, अब वो खत्म हो गए है ना। यहाँ पे जो होल्स थे और इलेक्ट्रॉन्स थे कंडक्शन के लिए अवेलेबल थे, अब वो खत्म हो गए हैं, मतलब डिप्लीट हो गया है ये, ये रीजन डिप्लीट हो गया है, मतलब फ्री हो गया है, है ना।
of the mobile charge carriers that were present there initially. What were the mobile charge carriers present here? Initially there were holes, and अभी यहाँ पे नेगेटिव आयंस आ गया है, और इनिशियली जहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन थे वहाँ पे पॉजिटिव आयन आ गया है। ठीक है, ये रीजन में अपने को क्या दिख रहा है, होल्स और इलेक्ट्रॉन नहीं दिख रहे हैं, बट अब आयंस दिख रहे हैं। Please do make a note, diagram के नीचे आप लिख सकते हो कि होल्स में इलेक्ट्रॉन आके बैठ गया तो वो नेगेटिव आयन हो गया है। वर्ड आयन जरूर यूज करना, होल में इलेक्ट्रॉन आके बैठा है तो negative ion and free electron चला गया है, जहाँ फ्री इलेक्ट्रॉन थे वहाँ पे पॉजिटिव आयन बन गया है, राइट साइड में अपने पॉजिटिव भी बना दिया है। ये डायग्राम बनाया, ठीक है, ये डायग्राम अगर आपने लाइफ में बना दिया बोर्ड एग्जाम में, आप पूरे में से पूरे नंबर, नीचे जो पॉइंट्स मेंशन किया वो भी लिख दिया तो और एक्स्ट्रा नंबर है ना। एग्जामिनर आपकी नोटबुक को देख के रो पड़े ना, बोर्ड में तो ये ये टॉपिक के महत्व है ही है। एग्जामिनर आपकी नोटबुक को देख के, एग्जाम की कॉपी को देख के रो पड़े यार इसको कैसे मैं पाँच में से पाँच ही दूँ, ये सात नंबर डिजर्व करता है ना। एक तो कारण होता है कि भाई रोने का कि इसको मैं नंबर क्या दूँ <laughs> एक तो बच्चा नहीं रोए, एग्जामिनर ही रो पड़े कि यार इसको मैं नंबर किस बात के दूँ, पाँच में से आधा दे दिया, चल मन रखने के लिए पास ही हो जाए। बट एक नोटबुक ऐसी रही कि इसने इतना सब कुछ लिख दिया, इतना सुंदर लिख दिया है, कंटेंट की वैल्यू है बेटा, है ना। सारे एग्जाम्स है, जो भी सब्जेक्टिव एग्जाम्स है, हमने तो अपने टाइम पे जेई का मेन एग्जाम दिया है जो कि सब्जेक्टिव एग्जाम है। मेरा लास्ट बैच था जिसने सब्जेक्टिव दिया, अगले साल ऑब्जेक्टिव हो गया, ठीक है। तो बड़ा मज़ा आया वैसे तो सब्जेक्टिव लिखने में, क्योंकि आइडियाज़ जो आपकी खोपड़ी में है उसको पेज पे लिखना ही सबसे बड़ी कला है। कंटेंट इज़ द किंग, ये मैं मानता हूँ दिल से, इसलिए आपको मालूम भी होगा अपने लेक्चर्स का कंटेंट कितना औसम रहता है। कंटेंट आपको आगे पहुँचाता है। तो बाद में जाके पीएससी एग्जाम, यूपीएससी वगैरह में भी क्या ध्यान रखना होता है, यार नॉलेज है तो लिख सकते हैं, और व्यक्त करना भी एक अलग ही तरीका होता है, आपको आना भी चाहिए, आपको उसकी राइटिंग प्रैक्टिस भी करनी चाहिए। कई बार आता है बट राइटिंग की प्रैक्टिस नहीं है तो उसके वजह से नंबर खत्म। तो जितना आता है लिख दें बेस्ट तरीके से। एंड चलो ठीक है, ये आपको अगर समझ में आ गया तो क्वेश्चन भी एक पूछ ही लेता हूँ ताकि कितना समझ में आए जल्दी से बता दें आप इस क्वेश्चन। हाँ, एक्स्ट्रा देखो मन करता है ना, जैसे मेरा मैथ्स में सौ में से सौ था, बट मुझे पता है कि मैंने इतना कंटेंट लिखा था ट्वेल्थ में बोर्ड में, इतना लिखा था कि शायद उसका मन तो यही करा होगा कि ज़्यादा ही दे दूँ। हर चीज़ को एक्सप्लेन किया ना, हर हर चीज़ लिख डाला, तीन घंटे तक लगातार पेन घिसता रहा। सेम चीज़ फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी किया, पूरा प्रयत्न किया, बट एक दो नंबर कहीं कट गए।
फिजिक्स और केमिस्ट्री में से एक दो नंबर कम आए, बट क्योंकि मैंने आपको क्या बोला था कल, JEE advanced लेवल पे चीज़ें पढ़ ली तो JEE Main और बोर्ड एग्जाम तो आप कर ही लोगे ना। Example has been term one exam, जो बच्चे JEE Main लेवल को कंफर्टेबली कर रहे थे वो बोर्ड एग्जाम में तीस प्लस नंबर ला रहे टर्म वन में, और जो JEE advanced लेवल पे खेल रहे हैं उनके लिए तो ये ठीक है यार, उठ के पहुंच गए और हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली दिया एग्जाम हॉल में, तो ऑलरेडी इतना मेहनत कर लिया तो आसान है उसके लिए। ठीक है, आ जाओ बच्चों, सी लिख रहे हैं आप लोग तो सही लिख रहे हैं। डिप्लीशन रीजन में क्या है, इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, होल्स नहीं है, क्योंकि डिप्लीशन रीजन मतलब depleted of these two, it is now depleted, deleted नहीं डिप्लीटेड, साथ में बोलना भी, depleted of free charge carriers. What are the two free charge carriers in semiconductors? Electrons and holes से डिप्लीटेड है। आयरनी ये है कि डिप्लीटेड वर्ड का मतलब भी फ्री होता है। <laughs> You are free from all these vices, ऐसे बोलते हैं। You are depleted of this free charge carrier, you are free from the free charge carriers in that region, इसलिए नाम भी है डिप्लीटेड रीजन। तो ये आपको पता है कि यार इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन या होल नहीं है, आयंस है ना। What you have is positive and negative ions. एक और क्वेश्चन क्या बन सकता है बच्चों, पॉजिटिव आयन किस साइड में है? तो पॉजिटिव आयन ये पी एन जंक्शन था ना, अपने पास होल्स थे इस तरफ और ये, अ, फ्री इलेक्ट्रॉन्स थे। तो ध्यान दो बच्चों, पॉजिटिव आयंस किस साइड में है? एन साइड में। एन साइड में पॉजिटिव चार्ज है और पी साइड में नेगेटिव चार्ज है, है ना। अच्छा, अब अगर ये फिक्स्ड आयंस हैं, अगर ये आयंस हैं, ये सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स और होल्स नहीं है बट आयंस हैं, तो क्या इसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा बच्चों? क्या वो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन आप मुझे बता सकते हैं? बहुत important question, very interesting question, question that comes many times. See what my question is, कि पीएन जंक्शन में in what direction will there be an internal electric field? या जंक्शन में कोई फील्ड होती है जिस पॉइंट पे कांटेक्ट बना है पी और एन में, या वहाँ पे कोई कांटेक्ट की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बन गई, क्योंकि आयन से तो फील्ड भी होगी, और वो फील्ड की डायरेक्शन क्या है? तो वो बालक जिसने सेमीकंडक्टर ऊपर ऊपर से पढ़ा है, रटा है या पढ़ा ही नहीं है, बोलेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड होता है पॉजिटिव से नेगेटिव, सो पी से एन गलत हो जाएगा ना, क्योंकि पी से एन नहीं होता है। कैच क्या है, एन से पी में होता है, क्योंकि ये प्रोसेस बच्चों ऐसा होता है कि शुरू में आपको पी टाइप और एन टाइप, पहली बात तो न्यूट्रल है पता है, न्यूट्रल इलाका है ये पता है, आयंस वाला इलाका तो यहाँ चालू होता है डिप्लीशन रीजन में। आयंस क्यों बने? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशंस डिफरेंस की वजह से इलेक्ट्रॉन इधर आ गए हैं। बच्चों नेगेटिव इधर है, पॉजिटिव इधर है, पॉजिटिव है। फिर से make a note of this, चीज़ को नोट करिए।
कि पॉजिटिव एन साइड में बना है, नेगेटिव पी साइड में बना है। पॉजिटिव आयन एन साइड में बना है क्योंकि इलेक्ट्रॉन वहां से चले गए, पलायन कर गए, नेगेटिव आयन बना है पी साइड में। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी? नेचुरली पॉजिटिव से नेगेटिव, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे। तो जो डिप्लीशन रीजन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ई, जो कि इंटरनल इलेक्ट्रिक फील्ड है। डिप्लीशन रीजन में पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ई, और जहां इलेक्ट्रिक फील्ड है वहां पोटेंशियल डिफरेंस भी है, है ना। तो ये वी बी कहलाएगा, which is known as barrier potential difference, है ना। उसी डायग्राम में आप लिख सकते हैं, पीछे जो डायग्राम आपने बनाया ना, आपने एक ही डायग्राम बनाया, वही वही डायग्राम हम बार बार देख रहे हैं। तो आपने पीछे एक डायग्राम बनाया, पॉजिटिव आयन नेगेटिव आयन, उसमें अब इलेक्ट्रिक फील्ड ऐड कर दो और देखो डिप्लीशन के नीचे एक वीबी यानी पोटेंशियल डिफरेंस भी आ जाएगा। जहां इलेक्ट्रिक फील्ड है वहां पोटेंशियल डिफरेंस भी आना ही है, जहां इलेक्ट्रिक फील्ड है वहां एक पोटेंशियल डिफरेंस, पोटेंशियल बैरियर बोलते हैं, वीबी भी बोल देते हैं इसको, बैरियर पोटेंशियल डिफरेंस बोल देते हैं। तो this is the potential difference created across the PN junction due to diffusion of electron and holes. ना, ये मामला चालू कैसे हुआ? जंक्शन जैसे ही बनाए, इधर से इलेक्ट्रॉन चले गए, इलेक्ट्रॉन इधर फिट हो गए, नेगेटिव आयंस पॉजिटिव आयंस, और एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना, है ना। प्रोसेस को ध्यान में रखो, पॉजिटिव से नेगेटिव यानी एन से पी के डायरेक्शन में, एन से पी के डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड बना है और वही इलेक्ट्रिक फील्ड अब पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा ये, हायर पोटेंशियल किस साइड है? नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा ये है, हायर पोटेंशियल किस तरफ है, है ना। पोटेंशियल डिफरेंस बना है across the PS junction due to diffusion of electrons and holes called the potential barrier. देखना इस पोटेंशियल बैरियर की वैल्यू भी आपको दिमाग में रखनी है। पोटेंशियल बैरियर जर्मेनियम के लिए और सिलिकॉन के लिए वीबी की वैल्यू ध्यान में रखनी है, है ना। अच्छा रहेगा अगर आप लिख लें इनको। जर्मेनियम के लिए पॉइंट थ्री वोल्ट, हम लोग बार बार देखेंगे भी, क्वेश्चन में भी देखेंगे। सिलिकॉन के लिए पोटेंशियल बैरियर पॉइंट सेवन वोल्ट है। बच्चों मेरा ये कहना है ये कौन सा हायर पोटेंशियल है, कौन सा लोअर पोटेंशियल है, बता सकते हो? क्या पॉजिटिव चार्ज की तरफ हायर पोटेंशियल होगा? क्या पॉजिटिव चार्ज की तरफ हायर पोटेंशियल होगा? क्या नेगेटिव चार्ज की तरफ लोअर पोटेंशियल होगा? बट नेगेटिव चार्ज पी की तरफ है, है ना। इनमें पी कौन है, एन कौन है, ध्यान रखो हमेशा। पी एन जंक्शन पढ़ रहे हैं हम आज, ठीक है। और या फिर आपको पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग पोटेंशियल डिक्रीज होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के along potential difference, potential decrease होता है, तो हायर माइनस लोअर वी बी होगा। बात समझ में आ रही? इलेक्ट्रिक फील्ड के अलॉन्ग पोटेंशियल डिक्रीज होता है, ये भी बात अपने को इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ी है। यहाँ से यहाँ पे पोटेंशियल डिक्रीज हो जाता है, लोअर पोटेंशियल होता है पी वाला हिस्सा। ये पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा? जर्मेनियम में पॉइंट थ्री वोल्ट, सिलिकॉन में थोड़ा ज़्यादा है, समझ में आ रहा है। Silicon will be a smaller atom, electrons are more closely bound to the nucleus. In that case it is slightly higher, not that higher also, but germanium का कम क्यों है ये भी आपको समझ में आना चाहिए। And on an average the potential barrier in PN junction is of point five volt का ऑर्डर का ऑन एन एवरेज वैल्यू होता है। ऊपर की दो वैल्यूज देख रहे हो आप। और डिप्लीशन रीजन की विड्थ देखना ten to the power minus six metre की होती है। तो बच्चों किसी भी पीएन जंक्शन में ये जो विड्थ होगी ऑन एन एवरेज बोल रहे हैं अपन, ten to the power minus six metre यानी कि वन माइक्रोमीटर होती है। तो क्या आप इस इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड निकाल सकते हैं? या पोटेंशियल बैरियर मैंने आपको बता दिया और विड्थ बता दिया, तो क्या आप बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल सकते हैं बाय दिस फॉर्मूला? ना इलेक्ट्रोस्टैटिक्स तो पढ़ा ही है कि electric field potential difference by distance moved in the direction of potential difference अपन निकाल लें। किस ऑर्डर का आता है ये भी बता दो लाइव चैट में और लिख लो यार, है ना। दो तीन पॉइंट यहाँ पे अपन ने बताए, this higher potential lower potential. चाहे तो ये डायग्राम को दोबारा बना लो, है ना, एक ही डायग्राम में, उसी एक ही डायग्राम में <laughs> इंफॉर्मेशन बार बार ऐड कर रहे हो, नेक्स्ट पेज पे मूव कर जाओ, ये डायग्राम दोबारा बना लो, इलेक्ट्रिक फील्ड बता दो, हायर पोटेंशियल इधर बता दो, लोअर पोटेंशियल इधर बता दो, और ये डिफरेंस वीबी है, इन दोनों के बीच में वीबी डिफरेंस है। तो VB is the barrier potential, ये वैल्यूज भी लिख लेना सिलिकॉन जर्मेनियम की। और बैरियर इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड किस ऑर्डर का आएगा? ऑन एन एवरेज पॉइंट फाइव होता है वोल्ट, और डिस्टेंस होता है ten to power minus six metres. Volt per metre में होती थी यूनिट, याद है आपको? Five into ten to the power five volt per metre, या न्यूटन पर कुलम भी बोलते थे अपन, but five hundred kilo volt per metre, it's a very good amount of electric field बच्चों। Five hundred kilo volt per metre, five hundred kilo volt per metre is a very good value which will ultimately बच्चों stop the electrons from further diffusing. तो देखना मैंने बोला था एक पॉइंट पे आके इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ पे नहीं आ रहे, ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स का ये अंबार लगा है एन टाइप में, फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये अब एक पॉइंट पे इस इलेक्ट्रिक फील्ड से इधर आने में कतराएंगे। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड के अलोंग जाना इलेक्ट्रॉन्स को भारी पड़ता है। इलेक्ट्रॉन इनमें से एक इलेक्ट्रॉन जैसे ही इधर आ गया, सपोज ये एक इलेक्ट्रॉन, ये वाला एक इलेक्ट्रॉन इस रीजन में आ गया, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड है, इनमें इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, इलेक्ट्रिक फील्ड सिर्फ इस हिस्से में है। उस इलेक्ट्रॉन पे क्या इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है?
तो क्या वो इलेक्ट्रॉन जैसे ही इधर आता है ये इलेक्ट्रिक फील्ड उसको फेंक देता है उस तरफ? क्या एक होल भी है ना इस तरफ आना चाहे, ये होल सपोज यहाँ पे इधर से यहाँ पे आ गया, तो वो होल भी वर्चुअल पॉजिटिव चार्ज है, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड के डायरेक्शन में एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा एफ प्लस, और क्या वो फिर से इधर आ जाएगा? तो अनलेस ये इलेक्ट्रॉन्स और होल्स की इनफ काइनेटिक एनर्जी नहीं है, वो इधर से इधर मूव नहीं कर पाते। एक पॉइंट पे आके इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ पे आता है और फिर से चला जाता है। इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रिक फील्ड के रिवर्स में फोर्स एक्सपीरियंस करते हैं। होल भी अगर इधर से आता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड के रिवर्स में इधर चला जाएगा, एंड देयरफॉर एक पॉइंट पे ये डिफ्यूजन रुक जाएगा। वो जो डिफ्यूजन चालू हो गया था एक पॉइंट पे आके रुक भी जाएगा, क्योंकि हमेशा नहीं हो सकता ना, ये होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाएगा इस हिस्से में। अब इलेक्ट्रॉन नहीं आ सकता इलेक्ट्रिक फील्ड के ऑपोजिट, उस पर फोर्स लगता है। चमका, बात समझ में आई? सिंपल है। ये इलेक्ट्रॉन इधर से आके रुक जाएंगे, अब कांट कम एनी फर्दर, ठीक है। तो ये आपका एक अंडरस्टैंडिंग हुआ। और ये एक और क्वेश्चन है, फटाफट करना है इसको, है ना। ये क्वेश्चन पढ़ते से आपको समझ में आ जाएगा क्या है ये, इसको फटाफट से एक बार कर ही देना। बच्चा इसी में तो ज़िंदगी निकल गई, कौन सा बेटर है, you are asking this book और that book, कौन सा चैनल बेटर है, है ना, कौन सा कोचिंग इंस्टीट्यूट बेटर है, सभी अच्छे हैं बेटा। अपने आपको एक जगह लगाओ, I think you will have one of these books. अगर में से कोई भी एक बुक आपके पास ऑलरेडी है तो क्यों पैसा लगा के दूसरी खरीदना, उसे कंप्लीट करो। एक सोर्स हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करो, बहुत आगे आपको लेके जाएगा, ठीक है। Depletion layer in silicon diode one micrometer width की है, पॉइंट सेवन वोल्ट उसमें पोटेंशियल बैरियर है, seven into ten to the power five volt per metre आता है। इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड वी बाई डी से आता है, तो point seven by ten to the power minus six D सभी का आंसर आ गया है। वेरी नाइस, ठीक है बच्चा। अब देखना एक हमें इंपॉर्टेंट ग्राफ बनाना, you have to at this point make a very important graph, है ना, and you all will make that with me and that will be the last thing we do today. आज की वो अंतिम चीज़ रहेगी। देख लेते, कर लेते हैं। आ, आपको यहाँ पे एक ग्राफ दे रखा है ऑलरेडी, पहले इसको समझ लेते हैं कि ये एक्स यानी पोजीशन के साथ करियर कंसंट्रेशन, कैरियर कंसंट्रेशन, है ना, कैरियर कंसंट्रेशन मतलब होल्स और इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन लॉग स्केल पे दे रखा है, वो भी है ना। क्या दे रखा है देखना, होल्स की संख्या, ये कौन सा रीजन है वैसे, ये है पी टाइप, तो क्या इसमें होल्स की संख्या ज़्यादा होगी और क्या नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स की संख्या कम होगी? ये ब्लू वाला क्या है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स की संख्या, ठीक है। ये हो रहा है आपके पी वाली साइड में। एन वाली साइड में क्या होगा? एन वाली साइड में नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हैं और होल्स की संख्या कम है। होल्स भी हैं लेकिन ज़्यादा कौन है? हम क्या बोलते हैं, N E is much much greater than N H. और पी टाइप में अपन क्या बोलते हैं, N H is much much greater than N E, ठीक है। फिर बीच में क्या हो गया, बीच में तांडव हो गया, बीच में इधर पॉजिटिव चार्ज हो गया, पॉजिटिव आयन, एन साइड में पॉजिटिव आयन और इस साइड में नेगेटिव आयन, और ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड बन गया इस डायरेक्शन में, है ना। तो बाकी चीज़ें आपने समझ ही रखी, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन, और ये चार्ज्ड रीजन है, ये न्यूट्रल रीजन है, ये बात सभी को समझ में आ रही है। न्यूट्रल रीजन है बेटा ये, ये और ये बीच वाला ही चार्ज रीजन। तो आपको देखना है यहाँ पे अब ग्राफ बनाना है। अब मैं ये चाहूँगा कि वो जो ग्राफ आप बनाएं वो इस डायग्राम के जस्ट नीचे बनाएं, है ना। ये मैं ऐसा चाहता हूँ। रजिस्टर के एक पेज पे, टॉप पेज पे आप लोग नोटबुक के पेज पे टॉप पे आप ये डायग्राम बनाएंगे, P side N side. P में होल्स बना दिया आपने, एन में डॉट्स बना दिया आपने, और डिप्लीशन रीजन में प्लस और माइनस बना दिया आपने। डिप्लीशन रीजन में प्लस माइनस ज़रूर बनाना ताकि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन और वगैरह चीज़ें हम समझ पाए, है ना। टॉप पे आपने पेज पे ये बनाया और उसके जस्ट नीचे ग्राफ बना रहे हैं अपन। तो सबसे पहला बच्चों हम ग्राफ बना रहे हैं ऑफ चार्ज, है ना। How is the amount of charge या charge density varying with position, है ना। तो बीच में जस्ट बीच से अपन देखते हैं, इस साइड में पॉजिटिव चार्ज है बच्चों, ध्यान देना, है ना। इस साइड में पॉजिटिव चार्ज है तो ये, इस साइड में नेगेटिव आयंस हैं तो ये, और बाकी एरिया न्यूट्रल है तो आप वो भी बताइए, है ना। बाकी रीजन न्यूट्रल है, ये बात आपको समझ में आई, आपने बोला तो न्यूट्रल वाला हिस्सा भी आप बनाएंगे। और कहाँ पॉजिटिव है, एन साइड में, कहाँ नेगेटिव है, पी साइड में, ये भी आप बताएंगे। ये ग्राफ बनाना है, graph of the charge density, और नीचे और ग्राफ बना रहे हैं तो एक बार ये बनाओ, ठीक है। चार्ज डेंसिटी कांस्टेंट नहीं है, इतना भी परफेक्ट डिफ्यूजन नहीं हो सकता ना, क्योंकि अपने को प्रैक्टिकल भी रहना है। चार्ज डेंसिटी दोनों साइड में थोड़ी वेरिएबल है। एकदम बीच वाला जंक्शन वाला पॉइंट क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही वहाँ पे है तो वो भी न्यूट्रल है। एकदम राइट वाला हिस्सा भी क्या है, न्यूट्रल है, लेफ्ट न्यूट्रल ही था, बट यहाँ पे बीच में यहाँ पे पॉजिटिव आयंस है और इस तरफ नेगेटिव आयंस है, और ये आपका charge density versus X, X यानी पोजीशन का ग्राफ आपने बनाया।
बेटा इसी में लग जाओगे, आपकी इनकम कितनी है, उसकी इनकम कितनी है, उस पर क्या करोगे? पढ़ाई वढ़ाई कर लो यार, हैं? समझदारी रखो, तुम तो समझदार ही लग रहे हो, मेरी इनकम से तुझे क्या फ़र्क पड़ जाएगा। चलो एक तो ये ग्राफ बनाया आपने, ठीक है। इसके नीचे आपको एक ग्राफ बनाना है इलेक्ट्रिक फील्ड का, इसके नीचे आपको एक ग्राफ बनाना है इलेक्ट्रिक फील्ड का। आप मुझे बताएंगे कि पोजीशन एक्स के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे चेंज होगा, जल्दी से बताओ। पहले आप बनाओ, पहले आप बनाओ, फिर मैं बनाऊंगा कि देखते हैं कि आपका या मेरा में मैच होता है कि नहीं, ठीक है। क्या आएगा बताओ। तो देखना इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हमें पता है, वो इन डायरेक्शंस में है, है ना। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन हमें पता है, वो लेफ्ट डायरेक्शन में है। क्या मैं बोल सकता हूँ कि इलेक्ट्रिक फील्ड नेगेटिव डायरेक्शन में है? क्योंकि हम पॉजिटिव एक्स एक्सिस ऐसे ले रहे हैं, पॉजिटिव वाई एक्सिस में एक्सपेक्ट करेंगे कि इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड हो, पर उस चीज़ को बताने के लिए हम नेगेटिव इलेक्ट्रिक फील्ड है इसको नीचे बनाएंगे। देखना हमने ग्राफ ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे बनाया है। इलेक्ट्रिक फील्ड को हमने थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में बताया है। बाकी रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, बाकी रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है, सिर्फ बैरियर वाले रीजन में इलेक्ट्रिक फील्ड है बच्चों। और वो इलेक्ट्रिक फील्ड किस डायरेक्शन में है? नेगेटिव डायरेक्शन में है। लेफ्ट में आपने बताने के लिए इसको ओरिजिन के नीचे बनाया है, एक्स एक्सिस के नीचे बनाया है। बात समझ में आ रही? और कांस्टेंट नहीं है, यू कांट एक्सपेक्ट कि it is a constant and then discontinuous, यहाँ तक तो इलेक्ट्रिक फील्ड उतने ही मैग्नीट्यूड का है, फिर एकदम से जीरो हो गया, नहीं। वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, मैग्नीट्यूड मैक्सिमम हो रहा है एग्जैक्टली बैरियर पे। बच्चों एग्जैक्ट पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में ई मैक्स होगा, ये हम है ना सेंस कर सकते हैं। इनफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ा है लाइफ में। नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर करना मेरा कि इलेक्ट्रिक फील्ड के ग्राफ के जस्ट नीचे अगर पोटेंशियल का ग्राफ है, पोटेंशियल का ग्राफ कैसा होगा? How is the graph of potential with x going to look like? Potential है ना, पोटेंशियल, एब्सोल्यूट पोटेंशियल, किस साइड में हायर पोटेंशियल है, किस साइड में लोअर पोटेंशियल है, हम ये भी डिस्कस कर चुके हैं। और पोटेंशियल का ग्राफ बना के ये आज की अंतिम चीज़ें जो हम कर रहे हैं, तो फटाफट से बता दो कैसा ग्राफ होगा पोटेंशियल का, है ना। आप लोग लिख सकते हो, जैसे लाइव चैट में तो आप बना के तो बता नहीं सकते, लाइव चैट में ऐसा ड्रॉ तो कर लिया, हम कैसे बताएं। Some of you can write some things about the graph, कैसा दिखता है वो ग्राफ के बारे में कुछ चीज़ें लिख सकते हैं। यार जहाँ पे भी ई ज़ीरो है बेटा वहाँ पे पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। क्या हम बोल सकते हैं कि जहाँ पे भी ई की वैल्यू ज़ीरो है, क्योंकि न्यूट्रल रीजन है, वहाँ पे पोटेंशियल कांस्टेंट होता है। ये बात तो आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ी है ना, पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, है ना? Del V by del R, यही ई का मैग्नीट्यूड होता था, माइनस साइन लगाते थे, डायरेक्शन मिलता था। तो when E is zero V is constant बोल सकते हैं। And when this decreases and again becomes constant, it reaches the P side, है ना। P side में आपको पता है कि लोअर पोटेंशियल है बट कांस्टेंट है, N side में हायर पोटेंशियल है एंड कांस्टेंट है, और बीच में वेरिएबल है क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड भी बीच में आपका वेरी कर रहा है। इस तरह का एक ग्राफ आप बनाएंगे, है ना। मे बी ये ग्राफ स्ट्रेट लाइन नहीं बनाएंगे अपन क्योंकि ये वेरिएबल इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसका स्लोप है ना, जिसका स्लोप धीरे धीरे चेंज हो रहा है। बट ठीक है, एक आइडिया अपने को चाहिए, हमें वैसे भी एग्जैक्ट ग्राफ तो चाहिए नहीं, जस्ट नीड एन आइडिया। ये ग्राफ डिफरेंशिएबल भी होगा। ऊपर वाला ग्राफ कंटिन्यूस है तो ये ग्राफ डिफरेंशिएबल बना देंगे। चलो मैथ्स के स्टूडेंट समझ पाएंगे तो what do I really mean. ऊपर का ग्राफ कंटिन्यूस है तो नीचे वाला डिफरेंशिएबल होना चाहिए क्योंकि नीचे वाले ग्राफ का स्लोप बीच वाला ग्राफ है। थर्ड ग्राफ का slope dV by D R second graph है, dV by D R zero है, तो यहाँ पे स्लोप इंक्रीज होके मैक्सिमम होके इलेक्ट्रिक फील्ड इंक्रीज होके मैक्सिमम होके डिक्रीज हो रहा है। ठीक है, बात समझ में आई। थोड़ा सा बच्चों इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के भी वन शॉट्स देखना, मैंने आपको जो लिंक बताई है वहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के भी वन शॉट देखना। पोटेंशियल का ग्राफ ऐसे डिक्रीज होके कांस्टेंट हो रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्योंकि डिक्रीज हो रहा है पोटेंशियल, जिस जिस डायरेक्शन में पोटेंशियल डिक्रीज हो रहा है उसी डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट में है इसलिए नेगेटिव बनाया है, इलेक्ट्रिक फील्ड लेफ्ट में है इसलिए ग्राफ नीचे आ रहा है एक्स एक्सिस के क्योंकि नेगेटिव है। पॉजिटिव आयन से नेगेटिव आयन की तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड है, पॉजिटिव से नेगेटिव आयन की चार्ज डेंसिटी की भी ऐसी फोटो बना दी है। तो कुछ और है तो कमेंट्स में लिखना, और इन क्वेश्चंस को आप लोग सॉल्व करना, होमवर्क में दे रहा हूँ कुछ क्वेश्चंस ये, तो ये भी go through this page also, will discuss this page also in the next lecture. The fourth lecture will discuss all these things. Third lecture sorry, second है तो थर्ड लेक्चर करेंगे। क्वेश्चंस आप ट्राई करके आना। अपने सारे लेक्चर्स हो ही रहे हैं।
कौन से स्लॉट्स में हो रहे हैं, क्या टाइमिंग्स पे हो रहे हैं, उसका अंदाज़ा रखें। उसके अलावा अपने जो भी लेक्चर्स पहले हो चुके हैं, शुरू में एक लिंक दी थी live daily dot M E slash G, उसमें है सारे वन शॉट जिनकी मैं बात कर रहा हूँ वो आपको tiny U R L dot com slash Jayant one six one पे मिलेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट लिंक, या डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी की प्रोफाइल की लिंक है, वहाँ पे बेहतरीन खजाना फिजिक्स के लिए स्पेसिफिकली, मैं फिजिक्स ही ज़्यादा पढ़ाता हूँ, फिजिक्स के लिए आपको इस लिंक पे बहुत सारे one shot revisions, practice sessions मिलेंगे, आपकी मदद के लिए है। आपको पसंद आए तो शेयर भी करिए, फ्री है सब कुछ। Tiny U R L dot com slash Jayant one six one एक ये लिंक है। आप अनअकैडमी के Telegram Channel पे भी देख सकते हैं कि क्या क्या सेशंस हम कब कर रहे हैं, उसके notification Unacademy JEE YouTube channel के कम्युनिटी पोस्ट में भी आते हैं। और बच्चों ये एक इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म है, अनअकैडमी का जो प्लेटफॉर्म है, ये कई फ़ायदे हैं। एक तो पहली बात वहाँ पे ऐसी नॉनसेंस नहीं होती है, जैसे कि आप में से बहुत सारे बच्चे, 99% बच्चे तो बहुत सच में पढ़ने समझने आते हैं। I really love you all, सच में आप ही की वजह से प्रेरणा मिलती है रोज़, आप इन सेशंस को लाइक करते हैं, प्यार देते हैं। बट वो जो एक दो एलिमेंट्स आ जाते हैं ना नालायक से बीच में, यार वो नॉनसेंस वहाँ पे नहीं होती। वो बेस्ट चीज़ है कि ये आपको एक इंटरेक्शन, डाउट क्लियरिंग के लिए, होल बाउंड प्रैक्टिस के लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट देता है जो कि सिंसियर एनवायरनमेंट है। ये तो यूट्यूब है, यहाँ पे तो कोई भी आके कुछ भी बोलेगा भी, लाइव चैट आपने भी कई बार देखा है, कुछ भी चैट करने ही आते हैं। शायद पेरेंट्स को ये बोल दिया कि हम पढ़ रहे हैं, लेक्चर देख रहे हैं, बट वो चैट में पढ़ रहे हैं अपना अलग। ठीक है यार, आपको ये चीज़ें पता है। And as soon as you get serious, as soon as you have the environment, you will start improving. आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो, रैंक को एनालाइज कर सकते हो, उसी से आपका एक दिन रैंक आएगा, आपका नाम होगा। तो आपकी आज की मेहनत आपको फ्यूचर में रिजल्ट्स देगी, डेफिनेट गुड रिजल्ट्स रहेंगे वो। ये अपने कुछ बच्चों के रिजल्ट्स है 21 एस्पिरेंट्स के, इन्होंने क्या किया है, अपने 11th और 12th के बैच कोर्सेज फॉलो किए हैं। अगर ड्रॉपर्स भी हैं आप तो आपका एक बैच चालू है Junoon-e-JEE अकेडमी सब्सक्रिप्शन पे, उनको आप रेगुलरली फॉलो करें। उनमें बीच बीच में doubt clearing session, DPP discussions, tests आपको देने ही होते हैं। Once you I think become sincere, it is a guaranteed success. आप अपने बैचेस के अलावा कोटा के एजुकेटर्स, ऑथर्स के बैचेस जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी पढ़ते हैं, ऑलरेडी देख सकते हैं। तो दैट इज़ अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन। उसके अलावा बहुत सारे मैंने आपको बताया, फ्री टेस्ट है, प्रैक्टिस सेशन है, तो वो अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पे आपको मिलते हैं। मेक श्योर ये आपके फ़ोन में ज़रूर है। I T JEE, NEET, C T exam, board exam, जो भी एस्पिरेंट है आप हैं, आप डेफिनेटली अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे जो फ्री फैसिलिटीज़ हैं उनको इंश्योर करें कि आप यूज़ कर रहे हैं। और ऐप को ओपन करके आपको अपनी जो स्पेशल क्लासेस हैं या वन शॉट रिविजन्स हैं वो कैसे मिलेंगे, आप ऐप को ओपन करके जयंत के लिए सर्च करें, जयंत मेरा नाम है, मेरे नाम से ही आपको सेशंस मिल जाएंगे। इसी नाम से अनलॉक भी हो जाएंगे free classes, free tests, free practice sessions, और अल्टीमेटली इसी नाम से आपको सब्सक्रिप्शन में भी हाईएस्ट बेनिफिट मिलेगा। मैक्सिमम डिस्काउंट जयंत कोड से आपको लेना है। और जो भी कोर्सेज, जो भी मटेरियल बुक्स के अलावा आज की डेट में पीडीएफ मटेरियल ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और सारा टॉप क्लास पीडीएफ मटेरियल आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे मिलता है, ठीक है। उसके अलावा ऑल इंडिया लेवल की test series, actual all India level, not just कि भाई कुछ ही लेवल पे आप लोग दिल्ली के ही बच्चों के साथ एग्जाम दे रहे हैं, नहीं यार, पूरे ऑल इंडिया लेवल पे एग्जाम दे रहे हैं। और पर्सनल कोच आपको मिलता है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में, अगेन मैक्सिमम डिस्काउंट इस कोड से आपको मिलेगा ही मिलेगा। ये अपने कुछ बैचेस हैं जो कि अभी चालू हुए हैं 22 तारीख को, यानी कि कल ही में कुछ बैचेस चालू हुए हैं जो कि आपके 21 एस्पिरेंट, 22 एस्पिरेंट है ये एक्चुअल में, 22 एस्पिरेंट और 23 एस्पिरेंट के लिए है। Make sure you definitely follow them. 22, 23 सभी एस्पिरेंट्स के लिए आने वाले दिनों में भी रिवीजन बैचेस हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो रिवीजन के लिए होंगे कंप्लीट रिवीजन इलेवन ट्वेल्थ का, दोनों इनमें होगा। Junoon-e-JEE की टेस्ट सीरीज का सेकंड फिफ्थ टेस्ट एक तरह से इस सीरीज में सेकंड ट्वेंटी फोर्थ को है ना, ढाई बजे फ्राइडे को है, इस बात को ध्यान में रखना है। और इसके लिए भी फ्री टेस्ट सीरीज़ है, तो एनरोल करके मेक श्योर आप दें। जब अपना अनअकैडमी चैंपियंस लीग चल ही रहा है, लास्ट स्टेज छब्बीस तारीख को है, इसकी भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, बेनिफिट्स मिल जाएंगे अनअकैडमी चैंपियंस लीग के। अनअकैडमी चैंपियंस लीग में प्राइजेस के अलावा ज्ञान मिलता है और स्कॉलरशिप्स मिलती है, तो definitely do not miss out on it. IIT JEE Combat is a Sunday exam, ग्यारह बजे होता है, छब्बीस तारीख को नेक्स्ट होगा। Best questions, best prices, also get a chance to have your some of the subscription की फ़ी वेव्ड ऑफ, है ना। तो ये बहुत सारे फ़ायदे हैं इसके ऑफकोर्स। और ऑल इंडिया लेवल का एक मॉक टेस्ट चालू किया हमने, जो कि पच्चीस दिसंबर से चालू होगा। पहला पे, पेपर इसका सैटरडे को है यार, सब लोग देना ज़रूर। कल ही पच्चीस दिसंबर को एक ऑल इंडिया जेई का एग्ज़ाम है, रैंक आपकी प्रिडिक्ट हो पाएगी। ऑब्वियसली सारे सिंसियर बच्चे इस एग्ज़ाम को डेफिनेटली दे रहे हैं, जो भी ट्वेंटी टू एस्पिरेंट है। आप लोग को इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगी, इस कोड से आप उसे जल्दी से एनरोल कर लें, ठीक है। ऑलराइट, छः महीने पे एक महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है, एटीन पे टू मंथ्स एक्स्ट्रा मिल रहे हैं आपको, ये भी समझ में आ जाएगा। Thank you so much, love to all. Keep practicing यार, ये क्वेश्चन जो होमवर्क में दे रहा हूँ उनको प्रैक्टिस ज़रूर करें, और डाउट्स भी आप कमेंट सेक्शन में डिस्कस कर सकते हैं। कोई क्वेश्चन नहीं आया तो आप अपने मित्रों से पूछ सकते हैं। लेक्चर पसंद आने पे लाइक करें, शेयर करें तो हैशटैग jee live daily से करें। हम लोग ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे जब भी ये हैशटैग का शेयर देखते हैं अच्छा लगता है। See you in those sessions, more special class sessions and in lecture three. Take care, bye, जय हिंद।